हेलो दोस्तों, welcome back to PMF IAS environment video lecture series. आप सभी का इस वीडियो लेक्चर सीरीज में बेहद स्वागत है। आप जानते हैं ये PMF IAS environment booklet 2024-2025 यानी कि जो थर्ड एडिशन है उसके बेसिस पर डिजाइन करी गई वीडियो लेक्चर सीरीज है। And this entire series is presented by me. मेरा नाम दोस्तों ऋषभ शर्मा है। आप देख सकते हैं ये जो है वो थर्ड वीडियो है पूरी सीरीज में and this is chapter two of the PMF IAS environment booklet, that is ecology principles and organisation. एक बार टेबल ऑफ कंटेंट्स में जब जाकर के आप चेक करेंगे, इंडेक्स में देखेंगे तो आपको पता चलेगा ये Ecology Principles and Organization दो हिस्सों में डिवाइडेड है, एक है 2.1, एक है 2.2। 2.1 में levels of organisation in ecology है, फ्रॉम इंडिविजुअल टू बायोस्फीयर, ये आज हम लोग कवर करने वाले हैं, ये आज का टारगेट है। प्रिंसिपल्स ऑफ Ecology जो है वो नेक्स्ट वीडियो में हम लोग कवर करेंगे आने वाली वीडियोस के अंदर। चलिए दोस्तों, तो अब बात करते हैं लेवल्स ऑफ इकोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन की, कि कितने तरीके के लेवल्स हैं इकोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन में। बट उससे पहले हम लोग बेसिकली डिस्कस कर लेते हैं कि व्हाट इज एनवायरमेंट। देखिए, environment is anything and everything that surround us, जिसमें अलग-अलग तरीके के इंटरेक्शंस मौजूद हैं, biotic biotic, abiotic abiotic and biotic abiotic. But इसमें याद रखिएगा, जरूरी नहीं है कि बायोटिक असेंशियल मैंडेटरी हो। यहीं पर जब मैं इकोसिस्टम की बात करता हूं तो इकोसिस्टम में सबसे इंपॉर्टेंट क्या माना जाता है? बायोटिक कंपोनेंट, और biotic is the essential component of ecosystem. यहीं पर Ecology की बात करी जाती है, Ecology को हम क्या बोलते थे? सब्जेक्ट मैटर, यानी कि जिस सब्जेक्ट के अंतर्गत हम इकोसिस्टम और एनवायरमेंट की पढ़ाई करते हैं उसको हम Ecology कहते हैं। अब मैं आपसे एक चीज कहता हूं कि इकोलॉजिस्ट जो हैं वो Ecology सब्जेक्ट के अंदर एनवायरमेंट की स्टडी कर रहे हैं, और एंटायर अर्थ एक एनवायरमेंट है हमारे लिए। क्या उसकी स्टडी करना एक as a whole is possible? जी नहीं। तो आप क्या करेंगे फिर उसको डिफरेंट डिफरेंट छोटे छोटे हिस्सों में डिवाइड कर देंगे। डिवाइड क्यों करा जाता है? For the sake of convenience. Example के रूप में आप जानते हैं मैथ्स अगर आप लोगों ने पढ़ी है, स्टैट्स आप लोगों ने पढ़ी है, तो आप देखेंगे स्टैटिस्टिक्स के अंदर ऐसा बोला जाता है कि ये एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है, और हर डायग्राम को हम लोग टू डी डायग्राम्स की फॉर्म में एक्सप्लेन कर देते हैं। बट मुझे आप एक चीज बताओ, क्या सिर्फ दो ही डायमेंशन होती है, एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस? जी नहीं, जेड एक्सिस भी होती है। और अगर आप थियोरेटिकल पॉइंट ऑफ व्यू से जाएं तो मल्टीपल एक्सिस होती है, इन्फिनाइट एक्सिस होती है। बट क्या इन्फिनाइट एक्सिस को पॉसिबल है मैं आपको अभी इस बोर्ड पर या कहीं पर भी स्क्रीन पर आपको प्रेजेंट करके दिखा सकूं? जी नहीं। For the sake of convenience फिर स्टैटिस्टिशियंस जो होते हैं वो क्या बोलते हैं कि हम टू डी डायग्राम के थ्रू एक्सप्लेन कर लेते हैं। अज्यूम कर लीजिए अभी सिर्फ दो ही डायमेंशन हैं। ऐसे ही आप पूरे अर्थ के एनवायरमेंट को एक साथ नहीं पढ़ सकते हो, उसके इकोसिस्टम को एक साथ नहीं पढ़ सकते हो, तो फिर आप क्या करते हो, उसको बड़े रूप से डिवाइड करते हो, फिर उस बड़े रूप को छोटे रूप में डिवाइड करते हो और धीरे-धीरे एक लेवल बन जाते हैं। इसी लेवल्स को हम ऑर्गेनाइजेशन Ecology के अंदर मानते हैं। अब देखिए लेवल्स क्या है, इंडिविजुअल स्पीशी, Population, community, ecosystem, biome and then last में बायोस्फीयर। आप जानते हैं कि जब मैं शरीर की बात करता हूं, एक इंसान की बात करता हूं, एक लिविंग ऑर्गेनिज्म की बात करता हूं, सबसे छोटे कणों को हम मॉलिक्यूल्स कहते हैं। फिर मॉलिक्यूल्स से मिलकर के बनता है सेल, सेल से मिलकर के बनते हैं टिश्यूज, टिश्यूज से मिलकर के क्या बनता है टिश्यू सिस्टम, टिश्यू सिस्टम से मिलकर के बनते हैं ऑर्गन, और ऑर्गन से मिलकर के बनता है ऑर्गन सिस्टम, और ऑर्गन सिस्टम से मिलकर के बनता है ऑर्गेनिज्म। ये एक लेवल है। जैसे कि बायोलॉजी के अंदर आप देखते हैं कि cell, tissues, organ, organ system and then organism. अच्छा, जब मैं बात करता हूं बायोलॉजी की, यानी कि बायोलॉजी सब्जेक्ट के अंदर ऑर्गेनिज्म जो होता है वो सबसे एंड का एक लेवल माना जाता है। और जब आप Ecology सब्जेक्ट के अंदर ऑर्गेनिज्म की पढ़ाई करते हो तो उस ऑर्गेनिज्म का नाम चेंज हो जाता है और वो यहां पर क्या बन जाता है, इंडिविजुअल। यानी कि इंडिविजुअल कोई और नहीं बल्कि एक ऑर्गेनिज्म ही है। तो फर्क क्या है ऑर्गेनिज्म और इंडिविजुअल में? कुछ फर्क नहीं है। बायोलॉजी के अंदर उसको ऑर्गेनिज्म बोला जाता है, वही ऑर्गेनिज्म Ecology सब्जेक्ट के अंदर आकर के इंडिविजुअल बनता है। और इंडिविजुअल से स्पीशीज, स्पीशीज से पॉपुलेशन, पॉपुलेशन से कम्युनिटी, कम्युनिटी से इकोसिस्टम, इकोसिस्टम से बायोम एंड बायोम से बायोस्फीयर। तो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले लेवल ऑफ इकोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन की, that is individual and species. देखिए, एक ऑर्गेनिज्म यानी कि बायोलॉजी वाला ऑर्गेनिज्म जो एंड लेवल माना जाता है बायोलॉजी में। So an organism is an individual, obviously जैसा मैंने आपको बताया वो इंडिविजुअल ही है Ecology के अंदर, that can act and function independently. ये बहुत इंपॉर्टेंट फंक्शन है और बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। कहा जा रहा है कि एक ऑर्गेनिज्म, एक इंडिविजुअल तब माना जाता है जब वो खुद से सारे काम कर सकता है, जैसे रिसोर्स को यूज कर सकता है, फूड को एक्वायर कर सकता है, you know predator की तरह अपने प्रे पे शिकार कर सकता है, पॉपुलेशन को अपनी आगे बढ़ा सकता है, यानी कि अपने डीएनए को आगे पहुंचा सकता है। सो सिंपल सी बात है, जो खुद से इंडिविजुअली इंडिपेंडेंटली फंक्शन कर सकता है उसे आप क्या कहते हैं, उसे आप इंडिविजुअल कहते हैं। और याद रखिएगा, जैसे हर एक इंडिविजुअल, हर एक लिविंग बीइंग का एक लाइफ स्पैन होता है, कहा है जिसने जन्म लिया है वो मरेगा, वैसे ही एक लाइफ स्पैन के तहत ये सारे ऑर्गेनिज्म काम करते हैं, from starting from the birth ending towards death stage. आप देखेंगे hatching, growing, maturity and ageing के थ्रू फिर लास्ट में डेथ होती है। और हर एक ऑर्गेनिज्म का एक लाइफ साइकिल होता है, उस लाइफ साइकिल को कंप्लीट करने के बाद उसकी मृत्यु हो जाती है। यहीं पर आप एक चीज देखेंगे इंडिविजुअल एंड स्पीशीज में, the organisms of the similar type, यानी कि वो ऑर्गेनिजम्स जो बिल्कुल एक जैसे हैं, सिमिलर नेचर के हैं, सिमिलर तरीके के हैं, उनके पास पोटेंशियल होता है इंटरब्रीड करने का और वो प्रोड्यूस कर सकते हैं फर्टाइल ऑफस्प्रिंग को। अब इसका मतलब क्या है, यहां पर क्या बोला जा रहा है, और बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड यूज करा गया है स्पीशीज।
देखिए ऐसा है, सभी एनिमल्स को, सभी जानवरों को, ऑर्गेनिजम्स को साइंटिस्ट जो हैं उन्होंने टैक्सोनॉमिक ग्रुप्स में डिवाइड करा है और सबसे पहला टैक्सोनॉमिक ग्रुप है स्पीशीज, यानी कि मैं किसको स्पीशीज का दर्जा देता हूं। स्पीशीज के दर्जा देने के लिए उसको दो कंडीशंस पूरी करनी होती हैं। पहली कंडीशन होती है पोटेंशियल होना चाहिए इंटरब्रीड करने का, और दूसरा कंडीशन जो होती है दैट इज फर्टाइल ऑफस्प्रिंग पैदा करना होना चाहिए। यानी कि क्या बोला जा रहा है यहां पर, बहुत इजी भाषा में समझिएगा। एक एग्जाम्पल देखिए, सबसे पहले यहां पे फीमेल डोंकी है, यहां पे मेल हॉर्स है। क्या ये ऑर्गेनिज्म है, क्या ये इंडिविजुअल है? बिल्कुल ये इंडिविजुअल है। क्यों? क्योंकि ये एक सिंगल ऑर्गेनिज्म है। ये भी एक इंडिविजुअल है, जी हाँ ये भी एक इंडिविजुअल है, सिंगल ऑर्गेनिज्म है। क्या ये आपस में इंटरब्रीड कर सकते हैं? जी हाँ, ये आपस में इंटरब्रीड कर सकते हैं, यानी कि इनके पास पोटेंशियल है इंटरब्रीडिंग का। तो पहली कंडीशन तो इन्होंने फुलफिल कर ली, पोटेंशियल फॉर इंटरब्रीडिंग। अब दूसरी कंडीशन भी फुलफिल करनी है। अगर मैं चाहता हूं कि ये सब एक स्पीशीज का ही पार्ट बन जाए, यानी कि अगर इन सबको एक कॉमन स्पीशीज का पार्ट मानना है तो इन सबको एक नहीं दोनों कंडीशंस को फुलफिल करना पड़ेगा। And the second condition is fertile offspring को भी पैदा करना होना चाहिए, पॉसिबल होना चाहिए, जो इन दोनों के इंटरेक्शन से निकलेगा। अब मजे की बात यह है कि फीमेल डंकी और मेल हॉर्स का जो इंटरेक्शन होता है वो होता है खच्चर, यानी कि म्यूल, और म्यूल जो होता है वो फर्टाइल नहीं होता है, यानी कि इनफर्टिलिटी होती है उसके अंदर, वो आगे बच्चे पैदा नहीं कर सकता। सो इसका मतलब यहां पर क्या बोला जा रहा है कि मैं मेल हॉर्स और फीमेल डोंकी को स्पीशीज का दर्जा नहीं दे सकता, एक स्पीशीज के ग्रुप में नहीं आ सकते, ये अलग-अलग स्पीशीज के ग्रुप में आते हैं। तो एक बात ध्यान रखनी है हम लोगों को, स्पीशीज बोलने के लिए इंटरब्रीडिंग होनी चाहिए और फर्टाइल ऑफस्प्रिंग भी पैदा होना चाहिए। सो फॉर एग्जाम्पल हम ह्यूमंस जो हैं, हम भी एक स्पीशी हैं, और हम कौन सी स्पीशी हैं आप जानते हैं, होमोसेपियन सेपियन। हम आपस में मान लीजिए एक ये रहा और एक ह्यूमन ये रहा, क्या ये आपस में इंटरब्रीड कर सकते हैं? बिल्कुल इंटरब्रीड कर सकते हैं, इसलिए तो हम सब एक ही स्पीशी के अंदर आते हैं। और क्या हम लोग इंटरब्रीड करने के बाद फर्टाइल ऑफस्प्रिंग पैदा कर सकते हैं, यानी कि जो इन दोनों का बच्चा होगा वो आगे बच्चे पैदा कर सकता है? जी हाँ कर सकता है, इसलिए हम सब एक ही स्पीशी का पार्ट माने जाते हैं। तो ये देख सकते हैं आप, टेक्सोनॉमिक ग्रुप है, टेक्सोनॉमिक ग्रुप में सबसे नीचे स्पीशीज और सबसे ऊपर डोमेन आता है। चलिए अब बात करते हैं पॉपुलेशन की। सेकंड लेवल होता है इकोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन के अंदर, और मैं आपको पहले समझा देता हूं, उसके बाद आप इसको ध्यान से देखिए। यहां पर आप नोटिस कर सकते हैं एक हाथी खड़ा है, एक एलिफेंट, अब ये एलिफेंट कौन सी स्पीशी का खड़ा है, सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए। तो भैया देखिए ये एलिफेंट जो है वो एशियन एलिफेंट है। दो तरीके के एलिफेंट होते हैं, एक होता है अफ्रीकन एलिफेंट, एक होता है एशियन एलिफेंट। मैंने यहां पर एशियन एलिफेंट की फोटो लगाई है और यहां पर एक चीज देखी है कि एक एशियन एलिफेंट खड़ा है, single organism of Asian elephant. तो इसको क्या बोलो, इंडिविजुअल। क्या है ये, इंडिविजुअल है। और यहीं पर अगर मैं आपसे एक चीज बोलूं, ये सभी एक ही स्पीशीज को बिलोंग करते हैं। देखो ये सारे जितने भी इंडिविजुअल्स हैं ये सब भी एशियन एलिफेंट ही हैं, ये सब एशियन हैं, बट ये ग्रुप ऑफ इंडिविजुअल्स हैं, सारे, कई सारे एक साथ एशियन एलिफेंट इकट्ठा हो जाएं। तो दोबारा से समझिए, एक एशियन एलिफेंट तो इंडिविजुअल, इसे क्या बोलोगे, इंडिविजुअल। और कई सारे एशियन एलिफेंट एक साथ खड़े हो जाएं तो बोलो population. So population is group of individuals of the same species. ये बहुत कीवर्ड इंपॉर्टेंट है, सेम स्पीशीज के होने चाहिए। अलग अलग स्पीशी खड़ी है तो पॉपुलेशन नहीं बोल सकते, सेम स्पीशी के एक ही एरिया के अंदर अगर मिल जाए तो आप बोलो पॉपुलेशन ऑफ स्पीशीज। और यहां पर देख सकते हैं all individuals of Asian elephant species इस पिक्चर के अंदर दे रखा है। चलिए अब बात करते हैं हम लोग कम्युनिटी की। कम्युनिटी क्या है, एक और लेवल ऑफ इकोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन है। अब देखिए यहां पर पहले क्या था, एक एलिफेंट खड़ा था, एशियाटिक एलिफेंट, तो हम लोगों ने बोला था इंडिविजुअल है। कई सारे एशियाटिक एलिफेंट एक साथ खड़े थे तो हम लोगों ने क्या बोल दिया था उसे, पॉपुलेशन। बट अगर मैं आपसे एक चीज बोलूं कि यहां पर सिर्फ अब एशियाटिक एलिफेंट नहीं है, क्रोकोडाइल की भी कई सारी वेराइटीज हैं, जिराफ भी है, पैरट भी है, टाइगर भी है, जेब्रा भी है, और जानवर भी हैं। तो अब आप क्या बोलोगे, आप बोलोगे group of individual of the different species. Group of individuals of the different species, यानी कि अलग-अलग स्पीशीज के अलग-अलग जानवर, अलग-अलग ऑर्गेनिजम्स एक साथ मौजूद हो जाएं किसी एरिया में तो बोलिए community. For example, if we club together population of different species of elephant, crocodile, tiger etcetera, forest के अंदर आप देख सकते हैं। चलिए कम्युनिटी दो तरीके की होती है, एक होती है मेजर, एक होती है माइनर। मेजर और माइनर में फर्क क्या होता है, मेजर कम्युनिटी जो होती है वो सस्टेन कर सकती है खुद से और सेल्फ रेगुलेटिंग होती है। जैसे एग्जाम्पल के रूप में आप ये पॉन्ड देखिए, इस पॉन्ड में कई सारे तरीके के जानवर एक साथ मिलेंगे आपको। ये एक्वेटिक इकोसिस्टम है, आप जानते हैं, इसके अंदर कई सारे तरीके के जानवर मिलेंगे। क्या सिर्फ एक स्पीशी मिलेगी? नहीं, वेराइटी ऑफ स्पीशीज मिलेगी। इन घासों में भी अलग-अलग तरीके की स्पीशी मिलेगी और ये आपस में एक मेजर कम्युनिटी फॉर्म कर लेते हैं क्योंकि ये सेल्फ रेगुलेटिंग है, इनको किसी चीज की जरूरत नहीं है, सारी चीजें यहाँ पर मिल गई हैं तो ये अपने आप इंडिपेंडेंटली एक्ट कर सकते हैं, फंक्शन कर सकते हैं, इनको कोई प्रॉब्लम नहीं होती। But on the other hand कुछ कम्युनिटीज ऐसी होती है जिनको हम लोग माइनर कम्युनिटीज का दर्जा देते हैं। अभी माइनर कम्युनिटी का मतलब क्या है, ये स्मॉलर इकोलॉजिकल यूनिट्स होते हैं that are not individually self sustaining and they rely on the interaction with other communities. जैसे एग्जांपल के रूप में आप देख सकते हो, ये जो बार्क ऑफ द ट्री है इस पे दीमक लगी हुई है।
अभी ये जो दीमक है ये बहुत सारी पॉपुलेशंस एक साथ हैं और इसके साथ भी अलग-अलग होंगे, बट इसके लिए ट्री होना बहुत जरूरी है, यानी कि ये इंडिपेंडेंटली काम नहीं कर सकता। So the whole point is major और माइनर में फर्क ये है, major community self independently sustain कर सकते हैं, जबकि माइनर इंडिपेंडेंटली सस्टेन नहीं कर सकते हैं। अच्छा, यहीं पर हम दोबारा से एक बार देखते हैं लेवल्स ऑफ इकोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन, मेरे साथ दोबारा से याद करिए। एक एशियाटिक एलिफेंट का एक इंडिविजुअल है तो क्या बोलते हो, इंडिविजुअल। फिर कई सारे एशियाटिक एलिफेंट, कई सारे एशियाटिक एलिफेंट अगर एक साथ इकट्ठा हो जाएं उनकी, तो क्या बोलो, पॉपुलेशन। अब सिर्फ एशियाटिक एलिफेंट नहीं है, टाइगर भी आ गया, लायन भी आ गया, जेब्रा भी आ गया, पैरट भी आ गया, क्रोकोडाइल भी आ गया, एलिफेंट भी आ गया, और अलग-अलग जानवर आ गए, तो आप इन सबको मिलकर के क्या बोलते हो, कम्युनिटी। और कई सारी कम्युनिटी अगर एक साथ इकट्ठा हो जाए, याद रखना कई सारी communities of group of individuals of different different populations एक साथ इकट्ठा हो जाएं तो बोलो इकोसिस्टम। सो इकोसिस्टम कुछ नहीं बल्कि वो है जो कई सारी कम्युनिटीज के मिलावट से बनता है। तो देखो ecosystem is the part of nature where living organisms यानी कि communities interact amongst themselves and with their physical environment, जो हम लोग पहले पढ़ चुके हैं। अब बात करते हैं बायोम की। अभी दोबारा से एक बार देखिए, सबसे पहले थे इंडिविजुअल्स, इंडिविजुअल से मिलकर के क्या बनते हैं, पॉपुलेशन। पॉपुलेशन यानी कि सेम स्पीशी के होने चाहिए। फिर अलग-अलग डिफरेंट डिफरेंट स्पीशीज के क्या थे, कम्युनिटीज, डिफरेंट स्पीशी। फिर अलग-अलग कम्युनिटीज मिलकर के क्या बनती है, इकोसिस्टम। और याद रखना कई सारे इकोसिस्टम एक साथ मिलाकर के बनाते हैं बायोम को। So biome is nothing but large ecosystem according to species of flora and fauna. यानी कि ये देख सकते हो आप इस डायग्राम में, ये सारे बायोम्स हैं। द एंटायर अर्थ को हम लोगों ने डिवाइड करा है बायोम्स में, डिफरेंट डिफरेंट बायोम्स। ये डिफरेंट बायोम्स किस बेसिस पे बनाए गए हैं, इसका जो बेसिक डिवीजन है वो इस बेसिस पे होता है कि यहाँ पर फ्लोरा एंड फौना कौन से पाए जाते हैं, किस तरीके के फ्लोरा एंड किस तरीके का फौना पाया जाता है। जैसे टुंड्रा जो रीजन है वहां पे अलग तरीके का फौना, अलग तरीके का फ्लोरा पाया जाता है। ट्रॉपिकल डेसिडुअस और ट्रॉपिकल टेम्परेट में अलग तरीके का पाया जाता है। सिमिलरली अगर मैं आपसे बोलूं ग्रासेस वाले एनवायरनमेंट में अलग तरीके का माना जाता है और पाया जाता है, जैसे सवाना में, डेजर्ट्स में अलग तरीके का पाया जाता है। सो ये फ्लोरा एंड फौना के बेसिस पे बायोम्स को डिवाइड करा गया है। एंड यहाँ पर आप एक चीज और देख सकते हैं कि डिवीजन किस बेसिस पर हो रहा है, फ्लोरा एंड फौना, बट वो डिवीजन हो क्यों रहा है, फ्लोरा एंड फौना में इतनी चेंजेस आ क्यों रहे हैं, क्योंकि वेजिटेशन अलग है, सॉइल अलग है, टेम्परेचर अलग है, क्लाइमेट अलग है, सनलाइट की मात्रा अलग होती है और वहां पे पाए जाने वाली जनजातियां अलग होती हैं। इस वजह से आप देखेंगे डिफरेंस आ जाते हैं और ये बायोम्स कहलाए जाते हैं। सो बायोम जो है कुछ नहीं बल्कि कई सारे इकोसिस्टम का एक साथ ग्रुपिंग है।
अब बायोम क्या एक कॉन्टिनेंट से दूसरे कॉन्टिनेंट में मौजूद हो सकता है? क्या एक ही बायोम अलग अलग कॉन्टिनेंट्स में पाया जा सकता है? बिल्कुल पाया जा सकता है। और इसका आंसर ये है, ज्योग्राफी जब आप पढ़ते हैं तो अब आप एक चीज पढ़ते हैं, the entire earth was a single piece of land called Pangaea, और फिर ये पैंजिया जो था डिवाइड हो जाता है अंगारा लैंड और गोंडवाना लैंड मास में, बीच में आ जाता है आपका तैतीस सी, यानी कि कॉन्टिनेंटल जो प्लेट और टेक्टोनिक्स थ्योरी है, वहां से हमें एक चीज समझ में आती है कि जो टेक्टोनिक्स है वो धीरे धीरे डिवाइड हुए, जिसकी वजह से प्लेट टूटती गई, अलग अलग तरीके से इकोसिस्टम्स डेवलप होते गए। बट हाँ, क्या एक ही you know ecosystem या लार्ज इकोसिस्टम या बायोम अलग अलग कॉन्टिनेंट्स में पाया जा सकता है? बिल्कुल पाया जा सकता है। ये रहा आंसर इसका, यस। क्या बायोम्स कंप्राइज कर सकते हैं वैरायटी ऑफ हैबिटेट्स? ये बहुत इंपॉर्टेंट है आपको समझने के लिए। देखो वो कहते हैं कि बायोम्स क्या है, देखो बायोम्स कुछ नहीं बल्कि इकोसिस्टम ही है, और कई सारे इकोसिस्टम मिल करके क्या बनते हैं बायोम्स, हाँ या ना? अब इकोसिस्टम कैसे बनते हैं आप खुद जानते हैं, कई सारे इकोसिस्टम छोटे छोटे हैबिटेट से मिलकर के बनते हैं। सिमिलरली यहां पर भी आप देखेंगे अलग अलग हैबिटेट्स मौजूद होते हैं, तो यही हैबिटेट्स अल्टीमेटली क्या बनाते हैं, यही हैबिटेट्स अल्टीमेटली इकोसिस्टम बनाते हैं, और इकोसिस्टम अल्टीमेटली बायोम बनाता है। तो अब उसने क्वेश्चन में अगर आपसे ये पूछ लिया प्री में, क्या बायोम्स वेराइटी ऑफ हैबिटेट्स को इंक्लूड कर सकता है? जी हाँ, बिल्कुल कर सकता है। Biomes can comprise variety of habitats, बिल्कुल सही बात है। अब देखिए जो बायोम्स है इसको हम लोगों ने टेरेस्ट्रियल और एक्वेटिक दो हिस्सों में डिवाइड करा गया है, और आगे आने वाले वीडियोस में हम लोग इसको बहुत डिटेल रूप से कवर करने वाले हैं कि पोलर में क्या है, टुंड्रा में क्या है, बोरियल में क्या है, और ये सब कवर करेंगे। चलिए, so starting with individual, individual से बने थे पॉपुलेशन, याद करिए पॉपुलेशन सेम स्पीशी, पॉपुलेशन के बाद बनता है कम्युनिटी, डिफरेंट स्पीशी। कई सारी कम्युनिटीज आपस में एक दूसरे के साथ इंटरेक्ट करती हैं, जहां तो उसे बोलते हैं इकोसिस्टम। कई सारे इकोसिस्टम एक साथ जहां पे पहुंचते हैं तो क्या बोलते हो, बायोम्स। और कई सारे बायोम्स जब एक साथ इकट्ठा हो जाएं तो बोलो biosphere. What is biosphere? Biosphere is the biological component, यानी कि सपोर्टिंग लाइफ कंपोनेंट। याद रखना, life is the essential feature of biome. जरूरी नहीं है कि वहां पे लाइफ हो, बट लाइफ होने की पॉसिबिलिटी हंड्रेड परसेंट है, यानी कि वहां पर ऐसी सारी सिचुएशंस मौजूद हैं कि लाइफ पॉसिबल हो सकती है। अभी आपसे अगर पूछा जाए कि मेरे को बताइए कि जिंदगी मौजूद होने के लिए कहीं पर भी क्या चीजें जरूरी है, तो आप जानते हैं कि हमारे शास्त्रों के अनुसार बोला जाता है धरती, जल, अग्नि, वायु, आकाश। इन्हीं को Ecology के अंदर एटमॉस्फेयर, हाइड्रोस्फीयर और लिथोस्फीयर के कंसेप्ट से समझाया गया है। बोला गया है कि एटमॉस्फेयर क्या है, you know blanket of gases that surrounds और एनवेलप्स द प्लैनेट अर्थ। ये जो हमारा प्लैनेट अर्थ है इसके इर्द गिर्द एक लेयर ऑफ गैस है, इसी को हम एटमॉस्फेयर कहते हैं। अब एटमॉस्फेयर के अंदर आप जब इसका कंपोजिशन पढ़ेंगे तो आप पढ़ेंगे कि अठहत्तर परसेंट नाइट्रोजन होता है, इक्कीस परसेंट इसमें ऑक्सीजन होता है, ऐसे ही जब आप इसके बारे में पढ़ेंगे लेयर्स में, तो आप पढ़ेंगे कि इसकी पहली वाली जो लेयर होती है वो ट्रोपोस्फेयर होती है, फिर स्ट्रेटोस्फेयर होती है एंड गोइंग टुवर्ड्स एग्जॉस्फेयर। तो ये सारी लेयर्स ऑफ एटमॉस्फेयर के बारे में आप ज्योग्राफी के अंदर पढ़ते हैं। Similarly water component hydrosphere, total 70% of the earth biomass, अगर हम बोलें कि अर्थ का पूरा आप मास निकाल लें तो 70% पानी है उसमें, आपके शरीर में भी 70% पानी होता है। सो यानी कि ये वाटर कंपोनेंट है, जल वाला तत्व है। लिथोस्फेयर का मतलब क्या है, ये धरती तत्व है, यानी कि lithosphere is the rocky shell planet और the land on which you stand, ये जो है लिथोस है। सो, यहां पर ये बोला जा रहा है ये सारी चीजें जहां पर एक साथ इकट्ठा हो जाती हैं वहां पर बायोस्फीयर कंपोनेंट डेवलप होता है। देखिए atmosphere, lithosphere and hydrosphere, where all the three components interact and meets, they create something known as life. वहीं पर लाइफ पॉसिबल है। इनमें से कोई भी तत्व इनमें, इनमें से कोई भी कंपोनेंट अगर मिसिंग हो जाए तो लाइफ पॉसिबल नहीं हो सकती। तो याद रखिएगा biosphere is nothing but the life component. अब देखिए ये जो बायोस्फीयर है क्या क्या आता है इसमें, इसमें सभी लिविंग ऑर्गेनिजम्स आते हैं, इवन उनके मरे हुए अवशेष भी यहां पर मौजूद हैं। एक बात बोली जाती है कि ये जो बायोस्फीयर है ये एब्सेंट है एक्सट्रीम्स पर। जब भी मैं एक्सट्रीम्स की बात करता हूं तो मैं बात कर रहा हूं नॉर्थ पोल और साउथ पोल की, या फिर जब आप देखेंगे ऐसे सी के अंदर बहुत ही नीचे गहराई में ओशनिक ट्रेंचेस होते हैं, गड्ढे होते हैं गहराई में, वहां पर लाइफ मौजूद नहीं होती है जनरली। जनरली लाइफ वहां पर मौजूद क्यों नहीं होती है? क्योंकि वहां पर आप देखेंगे वो सारी चीजें एक साथ इकट्ठा नहीं हो पाती हैं, यानी लिथोस्फीयर, हाइड्रोस्फीयर और एटमॉस्फेयर का सब का मिश्रण नहीं हो पाता है। एंड इवन अगर लाइफ होती भी है तो मेटाबॉलिकली इनएक्टिव रहती है, यानी कि डॉर्मेंट होती है। अब जैसे फॉर एग्जांपल मैं आपसे बोलूं, आपके शरीर में और मेरे दोनों के शरीर में ट्यूबरक्लोसिस है, यानी कि टीबी की जो बैक्टीरिया है वो मेरे और आपके दोनों के शरीर में मौजूद है। बट क्या मैं और आप दोनों ही ट्यूबरक्लोसिस के पेशेंट हैं? जी नहीं, ट्यूबरक्लोसिस के पेशेंट नहीं है, बट टीबी का बैक्टीरिया हमारे शरीर में मौजूद है, क्योंकि वो मेटाबॉलिकली अभी क्या है, इनएक्टिव है, यानी कि वो डॉर्मेंट स्टेज में है, अभी एक्टिव स्टेज में नहीं है, तो हमारे को हार्म नहीं करता है। बट ऐसे ही अगर हमारी इम्यूनिटी वीक पड़ जाती है तो वो क्या हो जाता है, डॉर्मेंट से एक्टिव हो जाता है। सो आज यहां पर क्या बोला जा रहा है कि एक्सट्रीम्स एनवायरमेंट पर लाइफ मौजूद नहीं है, अगर है भी तो फिर वो डॉर्मेंट स्टेज में है। जैसे अभी द हिंदू के अंदर एक आर्टिकल आया था और उसने ये बोला कि जैसे कि आप जानते हैं कि अभी एक कंसेप्ट चालू हुआ है और बहुत पुराना भी है, बट हाँ जी आजकल ये बहुत चर्चा में है, ग्लोबल वार्मिंग। ग्लोबल वार्मिंग को लेमैन टर्म्स में समझ लीजिए, अर्थ का जो टेम्परेचर है वो ओवर द टाइम पीरियड क्या हो रहा है, इंक्रीज होता जा रहा है। आर्टिक और एंटार्क्टिक, यहां पर आप देखेंगे कि जो अर्थ का टेम्परेचर है वो ओवर द टाइम पीरियड बढ़ता जा रहा है, जिसकी वजह से जो ग्लेशियर्स हैं वो पिघलते जा रहे हैं। ग्लेशियर्स के पिघलने की वजह से हो क्या रहा है, वहां पे गर्माहट आ रही है ठंड वाले इलाके में। तो एक आर्टिकल द हिंदू के अंदर ये मेंशन था कि वहां की जो डॉर्मेंट लाइफ है, यानी कि वो बैक्टीरिया जो वहां पर इनएक्टिव थे, आज वो एक्टिव होने लग रहे हैं। सो हो सकता है कि बहुत सारे वायरस, बहुत सारे बैक्टीरिया, बहुत सारे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स जो आर्टिक और एंटार्क्टिक में आज तक डॉर्मेंट थे वो भी एक्टिव हो जाएंगे। तो इंसान को जूनोटिक डिसीजेस, जूनोटिक का मतलब होता है एनिमल से जो ह्यूमंस में ट्रांसफर होती हैं चीजें, वो खतरा जो है बढ़ सकता है। जैसा कोविड आया, ऐसे कई सारे वायरस और बैक्टीरिया निकल के आ सकते हैं। सो आप समझ पा रहे हैं ऐसा क्यों बोला जा रहा है, क्योंकि आज वहां पर लाइफ नहीं मौजूद है, बट फ्यूचर में वहां पर लाइफ आ सकती है अगर राइट कंडीशंस प्रिवेल कर जाए। अच्छा, यहां पर एक और पॉइंट बोला गया, ecosystem is the structural and functional unit of biosphere. देखो बायोस्फीयर तो ये पूरा है, बायोस्फीयर में क्या हर जगह लाइफ मौजूद है? नहीं, लाइफ पॉसिबल है, फर्क समझिए। बायोस्फीयर में पॉसिबिलिटी है, बट जहां पर बायोस्फीयर में वो एरिया में बायोस्फीयर के जहां पर लाइफ एक्चुअल में रन हो रही है, जहां पर एक्चुअल में बायोटिक और अबायोटिक इंटरेक्ट कर रहे हैं, उसी को हम क्या बोलते हैं? इकोसिस्टम। सो इकोसिस्टम कुछ नहीं बल्कि स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल, जहां पर लाइफ पॉसिबल एक्चुअल में काम कर रही है, वही वाला एरिया माना जाता है। अच्छा, यहीं पर एक और कंसेप्ट निकल के आता है जो है इकोस्फीयर का। अगर मान लीजिए आपसे प्रीलिम्स में ये सवाल पूछ लिया जाए कि भैया बताइए व्हाट इज इकोस्फीयर, क्योंकि ये शब्द लोगों को नहीं पता है, बायोस्फीयर तो फिर भी पता है, तो इकोस्फीयर क्या होता है? देखिए अभी मैंने आपको बताया बायोस्फीयर कौन सा एरिया है, ये वाला बीच वाला एरिया है। जैसे वेन डायग्राम के अनुसार अगर मैं आपको बताऊं, ये अगर लिथोस्फीयर है, ये अगर हाइड्रोस्फीयर है, ये अगर एटमॉस्फेयर है, सो इसका जो तीनों का इंटरैक्टेड एरिया है, यानी कि ये बायोस्फीयर माना जाता है। But what is ecosphere? Ecosphere अगर मैं ये सारा एरिया एक साथ काउंट कर लूं, इसको बोलते हैं ecosphere. So what is ecosphere? Lithosphere, hydrosphere, biosphere, atmosphere, every sphere combined together is known as ecosphere. चलिए दोस्तों अब बात करते हैं आपने अभी तक क्या पढ़ा है उसके बारे में एक क्वेश्चन देख लीजिए ताकि आपकी अंडरस्टैंडिंग और ज्यादा बेहतर आपको हो सके। क्वेश्चन है, the smaller ecological units that are not individually self sustaining and rely on interactions with other communities are called, obviously minor communities. Major आप जानते हैं सेल्फ सस्टेनिंग होती हैं, और जो सेल्फ सस्टेनिंग नहीं होती उन्हीं को हम क्या बोलते हैं, minor communities. Which of the following is the correct order of ecological organization? बहुत ही इजी सा सवाल है। करेक्ट इकोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन का जो you know order है वो क्या है आप जानते हैं। सबसे पहले आता है इंडिविजुअल, इंडिविजुअल के बाद क्या आता है पॉपुलेशन, पॉपुलेशन के बाद क्या आता है कम्युनिटी, कम्युनिटी के बाद क्या आता है इकोसिस्टम, इकोसिस्टम के बाद आता है बायोम, बायोम के बाद आता है बायोस्फीयर। जैसे कि आप यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन को देखेंगे तो लिखा है कम्युनिटी, कम्युनिटी से बनता है बायोम और बायोम से बनते हैं इकोसिस्टम, गलत हो गया। फिर बोला कम्युनिटी से बनती है पॉपुलेशन, पॉपुलेशन से बनते हैं इकोसिस्टम, गलत हो गया। कम्युनिटी से बनती है पॉपुलेशन, पॉपुलेशन से बायोम, गलत हो गया।
और answer is D, community, ecosystem, biome, biosphere. Which of the following are correct? Correct बताना है। कहता है individuals capable of exchanging genes are called species. बिल्कुल सही बात है, जो आपस में एक दूसरे के साथ एक्सचेंज कर सकते हैं जीन्स, इंटरब्रीड कर सकते हैं, फर्टाइल ऑफस्प्रिंग पैदा कर सकते हैं, उन्हीं को हम you know species का दर्जा देते हैं। सेकंड स्टेटमेंट बोली जा रही है group of interbreeding organism of same species. अच्छा जी, यहां पर सवाल पूछा जा रहा है सेम स्पीशीज के ऊपर, उनको मेजर कम्युनिटी कहते हैं, गलत, उनको हम पॉपुलेशन कहते हैं। पॉपुलेशन में सेम स्पीशीज आता है जबकि कम्युनिटी में डिफरेंट स्पीशीज आते हैं। तो second statement is wrong. Major communities are entirely independent, yes entirely independent मानी जाती हैं। So 1 and 3 is the answer, option D. Consider the following statements: precipitation, moisture, temperature within each biosphere leads to the formation of biomes. यहां पर क्या बोला जा रहा है? कह रहे प्रेसिपिटेशन, मॉइस्चर, टेम्परेचर हर एक बायोस्फीयर में अलग अलग तरीके के बायोम्स को क्रिएट करता है, और बिल्कुल ये बात सही है, फ्लोरा एंड फौना का डिफरेंशिएशन इसी बेसिस पे था, तो फर्स्ट इज करेक्ट। कहते हैं within biomes regional and local variations account for the formation of habitats. यहां पर बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड बोला गया है, कहते हैं बायोम्स के अंदर, जैसे ये बायोम है एक बहुत बड़ा, ठीक है, इस बायोम के अंदर आप जानते हो कई सारे अलग अलग तरीके के इकोसिस्टम्स डेवलप होंगे, जैसे ecosystem 1, ecosystem 2, ecosystem 3, ecosystem 4, ecosystem 5। फिर वो बोलता है कई सारे इकोसिस्टम्स के अंदर कई सारे तरीके के हैबिटेट डेवलप होंगे, हैबिटेट 1, हैबिटेट 2, हैबिटेट 3, हैबिटेट 4। तो वो बोलता है विद इन बायोम्स लोकल और रीजनल वेरिएशंस की वजह से हैबिटेट्स डेवलप हो सकते हैं। जी हाँ, डिफरेंट डिफरेंट हैबिटेट्स एक ही बायोम के अंदर इसलिए डिवाइड हो पाते हैं क्योंकि लोकल वेरिएशंस अलग हैं, टेम्परेचर अलग है, पीएच अलग है, सैलिनिटी अलग है, अलग अलग ज्योग्राफिकल फैक्टर्स वहां पे मौजूद हैं। So yes, both are true. Which of the following are true about ecosystem? Ecosystem से रिलेटेड पूछा गया है। It is the community of organism together with the environment in which they live. बहुत ही बढ़िया स्टेटमेंट है। देखिए इकोसिस्टम क्या था, बायोटिक और अबायोटिक का एक इंटरेक्शन, जहां पर दोनों चीजें हैं वहां पर ये इकोसिस्टम आप बोल सकते हो। अब मुझे एक बात बताओ, ये स्टेटमेंट जो दे रखी है कम्युनिटी ऑफ ऑर्गेनिजम्स, ये कम्युनिटी ऑफ ऑर्गेनिजम्स क्या है? बायोटिक को शो कर रहा है, ऑब्वियसली कम्युनिटी ऑफ ऑर्गेनिजम्स, कई सारे population of different species and environment के अंदर दोनों चीजें आ गई, biotic and abiotic. So answer is 1 correct, बिल्कुल सही है, बिल्कुल। क्यों? क्योंकि यही इकोसिस्टम है। सेकंड स्टेटमेंट कहता है ecosystems are generally larger than biosphere. नहीं भाई, इकोसिस्टम से मिलकर के बनते हैं बायोम्स और बायोम से मिलकर के बनता है बायोस्फीयर। तो इकोसिस्टम तो बहुत कम है लेवल में, थर्ड लेवल पे आता है, उसके नो सबसे लास्ट लेवल पे बायोस्फीयर है। So this is wrong, second statement is wrong. In an ecosystem the flow of energy, nutrient and materials are cyclic. हाँ जी, ये बिल्कुल सही बात है। बायोजियोकेमिकल साइकिल के अंदर आप पढ़ेंगे नाइट्रोजन जो है अपने फॉर्म्स में घूमती है, नाइट्रोजन साइकिल है, सल्फर साइकिल है, मीथेन साइकिल, ऐसे सारी साइकिल्स हैं। तो yes, this is correct. Third option is also correct. So answer is 1 and 3।
तो I hope so आपको क्लैरिटी हो गई है इकोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशंस के साथ। अब हम बात करते हैं एक नई और नेक्स्ट कंसेप्ट की, that is ecological niche. What is the meaning of ecological niche दोस्तों? देखिए, the word niche comes from the French word nicher. French का एक शब्द है नीशर, उससे निकला है, जिसका मतलब होता है टू नेस्ट। अब इकोलॉजिकल नीश का एक्चुअल में मीनिंग क्या है? Ecological niche is the way of life of the species. मतलब ये आप एक बार ये वीडियो देखिए, आपको इससे ही समझ में आ जाएगा कि इकोलॉजिकल नीश क्या है, बहुत ही आसान शब्दों में। आप देखिए किस तरीके से इस वीडियो के अंदर आप नोटिस करेंगे कि ऑर्केस्ट्रा में हर एक व्यक्ति अपना अपना रोल निभा रहा है। यानी कि एक है जो you know guitar बजा रहा है, एक है वायलिन बजा रहा है, पीछे के जितने लोग बैठे हैं एक पियानो बजा रहा है, एक ड्रम बजा रहा है। और इसमें हम लोगों को एक चीज समझ में आती है, every person has their unique role to perform. और इसी यूनिक रोल को हम इकोलॉजिकल नीश कहते हैं। यानी कि एक जो व्यक्ति है, एक ऑर्गेनिज्म जो है, अपने अपने घर में रह करके, अपनी अपनी जगह पर रह करके एक यूनिक रोल को परफॉर्म करता है। अगर उसने वो यूनिक रोल परफॉर्म करना बंद कर दिया तो क्या होगा? ये जैसे इस ऑर्केस्ट्रा में अगर मान लीजिए इनमें से किसी ने भी अपना रोल परफॉर्म करना बंद कर दिया तो गाना खराब हो जाएगा, म्यूजिक अच्छा नहीं आएगा। ऐसे ही इकोसिस्टम में जानवर जो हैं, जो अपना यूनिक रोल परफॉर्म करते हैं अपने अपने घरों में रह करके, अगर उनमें से किसी ने भी अपना यूनिक रोल परफॉर्म करना बंद कर दिया तो इकोसिस्टम की जो व्यवस्था है, इकोसिस्टम का जो you know homeostasis है, मैनेजमेंट है, इक्विलिब्रियम है, वो डिसबैलेंस हो जाएगा। यानी कि ये पूरी की पूरी जो व्यवस्था है वो चरमरा जाएगी। तो इकोसिस्टम अच्छे से काम कर सके इसी के लिए इकोलॉजिकल नीश परफॉर्म करता है हर एक ऑर्गेनिज्म। फॉर एग्जाम्पल आप यहां पर देख सकते हैं एलिफेंट है। एलिफेंट जो है अपना इकोलॉजिकल नीश परफॉर्म करता है, यानी कि हाथी सिर्फ हाथी नहीं है, हाथी अपना अपने साथ एक ऐसा यूनिक रोल परफॉर्म करता है जो कि और कोई नहीं कर पाता है उस जगह पर जहां पर वो रहता है। वो क्या है, आप देखेंगे ग्रासेस जो हैं जनरली अगर इनको कट ना करा जाए तो ये जरूरत से ज्यादा बड़ी हो जाएंगी। अब आप बोल सकते हैं कि सर घासें अगर बड़ी हो रही हैं तो इसमें दिक्कत क्या है, ये तो अच्छा है, हरियाली बढ़ रही है, इससे ग्रीनरी बढ़ रही है। जी नहीं, आपको अपने एंगल पे हरियाली लग रही है, बट जंगल के अंदर अगर घासें बहुत ज्यादा हो जाए तो याद रखना डर बन जाता है किसका, फॉरेस्ट फायर का। पहली चीज तो ये हो गई, तो आग लग सकती है। दूसरी चीज आप देख सकते हैं कि जो प्रीडेटर्स होते हैं, यानी कि जो शिकारी होते हैं, वो शिकार नहीं कर पाते, वो प्रे को देख ही नहीं पाते, देख नहीं पाएंगे तो शेर, चीता ये सब जो है मार नहीं पाएंगे हिरण को, तो दूसरी प्रॉब्लम ये हो जाती है। फिर मूवमेंट में बड़ी तकलीफ होने लग जाएगी, क्योंकि आप नोटिस करेंगे कि अगर घासें बहुत बड़ी हो जाती हैं तो आप मूवमेंट भी नहीं कर सकते हैं, विजिबिलिटी बहुत कम हो जाती है, डार्कनेस ज्यादा हो जाती है। इस वजह से हाथी एक यूनिक रोल परफॉर्म करता है यहाँ पे। और वो यूनिक रोल क्या है, देखिए वो घासों को अपने बड़े-बड़े पैरों से दबोच देता है, यानी कि वो जब चलता है, उसका झुंड जब चलता है तो वो घासों को मारता हुआ चलता है। दूसरा, वो घासों को खाता है, तो इससे वो क्या करता है, यूनिक रोल परफॉर्म करता है। एक बार हम इस वीडियो के अंदर देखते हैं किस तरीके से जो एलिफेंट है वो यूनिक रोल परफॉर्म कर रहा है। देखिए जैसे आप देखेंगे इसमें फर्स्ट में वो ग्रासेस को खा रहा है और दूसरे में आप देखेंगे जब भी अपनी एक्टिविटी को परफॉर्म करता है तो वो ये काम करता है। सेम अगर आप देखेंगे यहाँ पे हनी बीज क्या कर रही हैं, पॉलिनेशन। ये नहीं होंगी तो पॉलिनेशन नहीं हो पाएगा, यूनिक रोल परफॉर्म करते हैं। सिमिलरली यहाँ पर आप देखेंगे वल्चर्स, वल्चर्स एक यूनिक रोल परफॉर्म कर रहे हैं, डेड एंड डीकिंग मैटर को खा के सैप्रोफाइट्स का काम करते हैं, आप जानते हैं ये स्कैवेंजर्स हैं, अगर ये नहीं खाएंगे तो डिसीजेस फैलने लग जाएंगी। सिमिलरली फ्रूट बैट, वैसे चमगादड़ की इमेज बहुत खराब है कोविड के बाद से, बट चमगादड़ बहुत जरूरी है और ये बहुत ही अच्छे ऑर्गेनिजम्स हैं, इनसे हमें घृणा नहीं करनी है, इनसे हमें चिढ़ना नहीं है, ये तो बहुत ही अच्छे ऑर्गेनिजम्स हैं। क्यों? क्योंकि ये जो फ्रूट बैट है ये फ्रूट्स को खा के पॉलिनेशन करता है और इसी पॉलिनेशन की वजह से डाइवर्सिटी और जो प्लांट्स हैं, ट्रीज हैं, इधर से उधर पॉसिबिलिटी हो पाती है उनके रिप्रोडक्शन की। So every organism plays a unique functional role, job और ऑक्यूपेशन इन अ हैबिटेट। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, एक हैबिटेट की बात हो रही है, यानी कि मैं यहां पे क्या कह रहा हूं, देखिए एक घर है, ये एक घर है मेरा, तो ये मान लीजिए आपका घर है, ये मेरा घर है, दिस इज माई हाउस और दिस इज योर हाउस. इस घर के अंदर, ये घर मतलब क्या हो गया हम दोनों के लिए, ये क्या है हैबिटेट, आपके लिए भी हैबिटेट है, मेरे लिए भी हैबिटेट है। इस हैबिटेट के अंदर ऑर्गेनिजम्स रहते हैं कि नहीं रहते हैं, कई सारे तरीके के ऑर्गेनिजम्स हैं अलग अलग। मान लीजिए ऑर्गेनिज्म वन जो है वो आपके फादर हैं, मेरे फादर हैं, वो क्या करते हैं, बाहर जाते हैं, काम करते हैं। ऑर्गेनिज्म टू जो हैं वो हमारी मदर हैं, वो क्या करती हैं, मान लीजिए वो हाउस वाइफ हैं तो वो घर पे खाना बनाती हैं। आप तीसरे ऑर्गेनिज्म हैं, आप क्या करते हैं, आप पढ़ाई कर रहे हैं। तो सबका अपना अपना एक यूनिक रोल परफॉर्म कर रहे हैं। बट आप अगर नोटिस कर पाए कि आपके पिताजी और मेरे पिताजी दोनों जो हैं ये बाहर जाके काम कर रहे हैं, रोल तो दोनों ही परफॉर्म कर रहे हैं, करेक्ट, दोनों ही एक रोल परफॉर्म कर रहे हैं, पर अपने अपने घर में कर रहे हैं। यानी कि ऐसा नहीं है, मैं आपको और क्लियर कट भाषा में बोलूं, जरूरी नहीं है कि पॉलिनेशन सिर्फ फ्रूट बैट कर रहा है, पॉलिनेशन तो मक्खियां भी करती हैं, पॉलिनेशन तो हनी बीज भी करती हैं, पॉलिनेशन तो डंग बीटल भी करता है, बट अपने अपने एरियाज में, अपने अपने हैबिटेट में वो यूनिक रोल वो ही परफॉर्म कर सकते हैं और कोई नहीं कर सकता। तो उस एरिया में, उस घर के अंदर जो यूनिक रोल परफॉर्म कर रहा है वो बात हो रही है। और इसको अगर आपको समझना है कि भाई बैंड, जो ऑर्केस्ट्रा बैंड्स हैं वो तो कई सारे हैं, इधर भी एक बैंड है, इधर भी एक बैंड है, यहां पर भी एक गिटार बजाने वाला है, इधर भी एक गिटार बजाने वाला है।
बट अपने अपने बैंड के अंदर ये गिटार बजाने वाला एक यूनिक रोल परफॉर्म करता है जो कि और कोई नहीं कर सकता। ऐसे ही यहाँ पर ये यूनिक रोल परफॉर्म करता है जो कोई और नहीं कर सकता। तो एक बात याद रखिएगा, यूनिक रोल की और जॉब की और ऑक्यूपेशन की बात उसके हैबिटेट के साथ करी जाती है हमेशा। It allows the species to exist in their environment, क्योंकि अगर वो रोल परफॉर्म नहीं करेंगे तो वो ढंग से रह भी नहीं पाएँगे। ये रोल परफॉर्म करते हैं इसलिए वो वहाँ पे रह पाते हैं और उसी एनवायरमेंट के अंदर वो थ्राइव करते हैं, अपनी पॉपुलेशन को बड़ा करते हैं। विद इन, देखो एक बात याद रखना, विद इन द इकोलॉजिकल नीशेस जो भी वो रोल परफॉर्म कर रहे हैं, वो जो यूनिक रोल फंक्शन वो परफॉर्म कर रहे हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप इकोलॉजिस्ट हैं, आपके लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है जानना। क्यों जानना इंपॉर्टेंट है? क्योंकि अगर आपको किसी भी जानवर को बचाना है, किसी भी ऑर्गेनिज्म को बचाना है, तो आपको पता होना चाहिए कि उसका यूनिक रोल क्या है। क्योंकि अगर वो जानवर खत्म हो जाए, मान लीजिए मैं बात करता हूं कि आज आप लोगों ने देखा चीता एक्सटेंट हो गए। हम लोगों ने पहले भी बात करी थी कि चीता री इंट्रोडक्शन प्रोग्राम लॉन्च करा गया सरकार के द्वारा, साउथ अफ्रीका और नामीबिया से 20 चीता को लाया गया। चीता को लाया क्यों गया? चीता को इसलिए लाया गया क्योंकि अगर चीता नहीं होते हैं तो उसकी वजह से प्रॉब्लम क्या हुई, चीता जो थे वो किसको अटैक करते थे, एक इकोलॉजिकल नीश परफॉर्म करते हैं वो। और वो इकोलॉजिकल नीश क्या था, चीता जब भी अटैक करते थे तो वो हिरण को खाते थे, और हिरण को खाते नहीं थे, हिरण की जनसंख्या को, पॉपुलेशंस को कंट्रोल में करके रखते थे, जरूरत से ज्यादा बढ़ने नहीं देते थे। तो हिरण की पॉपुलेशन चेक रहती थी, तो हिरण जिसपे खाते थे, जो ग्रासेस हैं वो ग्रासेस खत्म नहीं होती थी, ग्रासेस की पॉपुलेशन हमेशा मेंटेन रहती थी। तो एक इकोसिस्टम में बैलेंस क्रिएट करके रखता था कौन, चीता। बट अभी क्या हुआ, जैसे ही 1952 में चीता एक्सटिंक्ट हुए, इसके बाद प्रॉब्लम क्या हुई, हिरण जो है, डियर की जनसंख्या अधिक हो गई, जरूरत से ज्यादा बढ़ गई। जरूरत से ज्यादा हिरण की जनसंख्या होने का कारण और इसका कॉन्सिक्वेंस ये हुआ कि वो ज्यादा घासों को खाने लग गए, और ज्यादा घासों को खाने लग गए तो ग्रासेस खत्म हो गए, यानी कि ग्रासलैंड्स खत्म हो गए। सिर्फ ग्रासलैंड्स खत्म नहीं हुए, ग्रासलैंड्स या घासों पर घर बनाने वाले छोटे मोटे कीड़े वो भी एक्सटेंट हो गए, क्योंकि घास खत्म तो उनका घर खत्म। सो, यानी कि मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि अगर आपको किसी भी ऑर्गेनिज्म को बचाना है, वो बचाने के लिए सबसे पहले आपको उसका इकोलॉजिकल नीश पता होना बहुत आवश्यक है। एग्जाम्पल के रूप में आप देख सकते हैं डंग बीटल एक यूनिक रोल परफॉर्म करती है। ये है डंग बीटल। डंग बीटल इसको इसलिए बोलते हैं क्योंकि ये किसमें रहती है, जो एक्सक्रीटा होता है किसका, जानवरों का। जानवरों के जो एक्सक्रीटा होता है, जो पूप होता है, उसके अंदर इसका हैबिटेट होता है। यानी कि हर एक का घर अलग अलग जगह होता है, इसका घर जो है वो एक्सक्रीटा के अंदर होता है। और एक्सक्रीटा में ये क्या करती है, उस एक्सक्रीटा की छोटे छोटे बॉल्स बनाती है और इसको रिसाइकिल कर देती है। इससे फर्क क्या पड़ता है, इससे फायदा क्या पड़ता है कंज्यूम करने से? इससे फायदा ये होता है, सबसे पहले तो देखिए अगर डंग बीटल ये काम नहीं करेगी तो होगा क्या, एक्सक्रीटा फैलेगा, एक्सक्रीटा सड़ेगा, उसमें कीड़े लगेंगे, उससे बीमारियां फैलेंगी, बीमारियां फैलेंगी तो जानवर मरेंगे, जानवर मरेंगे तो इंसान भी मरेंगे। ये आप जानते हैं क्लियर कट, यहाँ पे एक नियम है इकोसिस्टम के अंदर, एक इकोसिस्टम में अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो अगले इकोसिस्टम्स या हर एक इकोसिस्टम में एक डिसबैलेंस क्रिएट हो जाता है। दूसरा यूनिक रोल क्या है इसके अंदर, कई बार क्या होता है एक्सक्रीटा में, जैसे जानवर जो होते हैं ना फ्रूट्स खाते हैं और फ्रूट्स के साथ इनके सीड्स इनके पूप में बाहर आ जाते हैं एक्सक्रीटा में, और उसके बाद क्या होता है जब ये इसको कंज्यूम करता है या इसको जब तोड़ता है छोटे छोटे हिस्सों में, तो वो सीड जो हैं वो सॉइल में चले जाते हैं और सॉइल में जाने के बाद वहां पर पॉलिनेशन का काम करते हैं। प्लस ये जो है खाद की तरह, यानी कि ये फर्टिलाइजर और मैन्योर की तरह काम भी करता है। कैसे? ये इसको कंज्यूम करते हैं और उसके बाद जब निकालते हैं तो ये सॉइल की फर्टिलिटी को भी बढ़ा देता है। So ultimately what I am trying to say कि हर एक यूनिक रोल परफॉर्म करा जाता है हर एक स्पीशी के द्वारा। और यहां पर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, a niche is unique for a species while many species share the habitat. मतलब ये बोला जा रहा है एक घर के अंदर कई सारी स्पीशीज एक साथ रह सकती हैं, कोई इशू नहीं है इसमें। आप जानते हैं हैबिटेट छोटा भी हो सकता है, बड़ा भी हो सकता है, घर छोटा भी हो सकता है, बड़ा भी हो सकता है। इसके अंदर कई सारे तरीके के स्पीशीज एक साथ रह सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल जैसे एक ये रहा पेड़, ये भी एक हैबिटेट है, इसके अंदर कई सारे तरीके की वैरायटी ऑफ स्पीशीज रह सकती हैं। बट हाँ, वो यूनिक रोल परफॉर्म जो एक स्पीशी करती है वो वही करेगी, उसके अलावा दूसरी नहीं कर सकती। यानी कि यूनिक रोल परफॉर्म हमेशा एक ही स्पीशी करती है अपने एक हैबिटेट के अंदर। चलिए अब यहां पे एक चीज बोली जाती है, कहते हैं why no two species can have the exact same niche. तो यहां पे सवाल सबसे पहला ये उठता है, क्या दो अलग-अलग स्पीशीज जैसे स्पीशीज वन एंड स्पीशीज टू, क्या same same, I am not saying similar, same role perform कर सकते हैं? सबसे पहला सवाल तो ये है, बिल्कुल सेम रोल परफॉर्म कर सकते हैं। मैं आपको आंसर दे रहा हूं, बिल्कुल सेम रोल परफॉर्म कर सकते हैं। रोल का मतलब यहां पे अभी हम एग्जांपल में ले लेते हैं पॉलिनेशन। तो मेरे को बताओ क्या फ्रूट बैट पॉलिनेशन में मदद करता है? बिल्कुल। क्या डंग बीटल यही काम करती है? बिल्कुल। तो अलग-अलग पॉपुलेशन अलग-अलग स्पीशीज की है, क्या वो पॉलिनेशन करती हैं? सेम काम करती हैं, बिल्कुल सेम काम करती हैं, इसमें कोई कोई दोहराई नहीं है। बट द पॉइंट इज, क्या वो एक ही हैबिटेट में करते हैं? क्या जहां पर वो रहते हैं, जो उनकी प्रेफरेंस है, वहीं पर वो दोनों एक ही जगह पर ये काम कर रहे हैं? नहीं, ये फ्रूट से खा करके करता है और ये किससे करती है? आप जानते हैं एक्सक्रीटा से। तो देखो इनका हैबिटेट अलग-अलग है, इसलिए सेम रोल परफॉर्म करा जा सकता है। मतलब मैं अगर आपको और क्लैरिटी के साथ कहूं, दो स्पीशीज आइडेंटिकल या फिर सेम इकोलॉजिकल नीश परफॉर्म कर सकते हैं अगर वो डिफरेंट हैबिटेट्स में है, यस, बट अगर वो सेम हैबिटेट में है तो जी नहीं, नहीं हो सकता। क्यों नहीं हो सकता? क्योंकि कॉम्पिटिटिव एक्सक्लूसिव प्रिंसिपल यानी कि गॉस का लॉ, गॉस का नियम हमको ये चीज सिखाता है, क्योंकि अगर ऐसा हुआ तो होगा क्या, they both will be in the direct competition for the resources, और डायरेक्ट कंपटीशन में आएंगे तो फिर होता यह है, मान लीजिए स्पीशीज वन स्पीशीज टू एग्जैक्टली एक ही जगह यूनिक रोल परफॉर्म करने लग जाएंगे, तो ये आपस में एक दूसरे के साथ भिड़ेंगे, आपस में एक दूसरे के साथ लड़ेंगे, और इनमें से या तो दो सिचुएशन हो सकती है। अब देखिए अगर ये आपस में कंपटीशन में आते हैं तो दो ही सिचुएशन होंगी, कॉन्सिक्वेंसेस दो होंगे। पहला, या तो इनमें से एक जीत जाएगा, या तो S1 जीत जाएगी या S2 जीत जाएगा, या S1 हार जाएगी और S2 जीत जाएगा। भाई देखो यहां पर अलग-अलग तरीके से कॉम्बिनेशंस बनाए जा सकते हैं। चलिए अब बात करते हैं why no two species can have the exact same niche. Exactly same niche क्यों नहीं पॉसिबल है, इसके पीछे का रीजन क्या है? तो यहां पर आपको समझना पड़ेगा एग्जैक्टली सेम नीश पॉसिबल नहीं है, सिमिलर नीश पॉसिबल है due to competitive exclusive principle, जो कि गॉस का नियम है। अब इसको एक बार ध्यान से समझते हैं, दो केस बनाते हैं। सबसे पहले देखिए, मान लीजिए एक स्पीशी है वन, एक स्पीशी है टू। इस स्पीशी को हम ले लेते हैं अभी के लिए डंग बीटल की स्पीशीज, ठीक है, और इसको ले लेते हैं हम फ्रूट बैट की स्पीशीज। ये दोनों एक रोल परफॉर्म करते हैं और वो रोल क्या है आप जानते हैं, पॉलिनेशन। ये दोनों ही पॉलिनेशन में मदद करते हैं। अब मैं आपसे एक चीज पूछता हूं, क्या ये सेम रोल परफॉर्म कर रहे हैं? जी हां। क्या ये सेम रोल एक हैबिटेट में परफॉर्म कर रहे हैं? जी नहीं। यानी कि दो स्पीशीज एग्जैक्टली एक हैबिटेट के अंदर रह करके एक ही जैसा काम नहीं कर सकते। बट हां, अगर ये दोनों स्पीशीज अलग-अलग हैबिटेट में हैं, जैसे कि आप देखो ये पेड़ पे है, पेड़ पे फ्रूट्स को खा करके कर रहा है, ये जमीन में जो एक्सक्रीटा है उस पे कर रही है पॉलिनेशन, बिल्कुल करा जा सकता है। यानी कि काम एक जैसा हो सकता है, हैबिटेट अलग-अलग हो तब। अगर हैबिटेट बिल्कुल सेम है तो सेम इकोलॉजिकल नीश परफॉर्म नहीं कर सकता, क्योंकि कॉम्पिटिटिव एक्सक्लूसिव प्रिंसिपल ये कहता है। और कॉम्पिटिटिव एक्सक्लूसिव प्रिंसिपल ये कहता है कि अगर ऐसा हुआ कि एक ही हैबिटेट है और उसमें दोनों स्पीशीज एक ही जैसा इकोलॉजिकल नीश परफॉर्म करती हैं, तो they both will compete for the resources. ये दोनों आपस में रिसोर्सेज के लिए कंपीट करेंगी और फाइनली इसके दो नतीजे हो सकते हैं। और दो नतीजे क्या हैं? इस दो नतीजों के अंदर या तो ऐसा हो सकता है कि S1 जीत जाए और S2 परमानेंटली एक्सटिंक्ट हो जाए, या फिर ऐसा हो सकता है कि S2 जीत जाए और S1 जो है वो परमानेंटली एक्सटिंक्ट हो जाए, या फिर एक और चीज हो सकती है कि S1 और S2 आपस में एक कॉम्प्रोमाइज कर लें। देखिए, कॉम्पिटिटिव एक्सक्लूसिव प्रिंसिपल सिंपल सी हमें यही परिभाषा देता है कि अगर ये एक ही इकोलॉजिकल नीश परफॉर्म करेंगे एक ही जगह पर, तो आपस में भिड़ंत होगी ही होगी, आपस में लड़ाई होगी ही होगी, और लड़ाई का नतीजा ये निकलेगा उनमें से एक स्पीशी परमानेंटली एक्सटिंक्ट हो जाती है और दूसरी जीत जाएगी। और अगर वो स्पीशीज एक्सटिंक्ट नहीं हो रही है तो इसका मतलब उन लोगों ने आपस में कॉम्प्रोमाइज कर लिया है, जो कि अब आगे पढ़ेंगे मैक आर्थर ने रिसोर्स पार्टीशनिंग प्रिंसिपल के थ्रू बहुत बेहतर तरीके से समझाया था। बट एक बात याद रख लीजिए कि लूजिंग स्पीशी हमेशा अगर अडेप्ट नहीं करेगी, कॉम्प्रोमाइज नहीं करेगी, तो वो खत्म हो जाएगी, परमानेंटली एक्सटिंक्ट हो जाएगी। यही कॉम्पिटिटिव एक्सक्लूसिव प्रिंसिपल का नियम हमें समझाता है। एक बार आप इस वीडियो में देख सकते हैं कि डिफरेंट डिफरेंट स्पीशीज जो हैं वो एक ही फूड के ऊपर खाना चाहते हैं, तो फिर क्या होगा, कंपटीशन होगा। और देखिए यहां से बियर आया, जैसे बियर आया तो ये वाली स्पीशी यहां से हट गई। अब आप देखेंगे ये जो बियर है इसके पीछे ही आप देखेंगे कि अगर दूसरी स्पीशीज आकर के इस पे अटैक करती है, हाइनास की स्पीशी आती है या कोई और आता है, तो फिर वहां से बियर भाग जाएगा, क्योंकि एक ही जगह एक ही रोल परफॉर्म कर रहे हैं, तो ऐसा पॉसिबल नहीं होता है। It is not that easy. आप यहां पर देख सकते हैं एक्चुअल में ये जो पूरा का पूरा कंसेप्ट है ये यहां से कैसे निकला था कि सबसे पहले एक आइलैंड है गैलापागोस आइलैंड। ये गैलापागोस आइलैंड में एक जो साइंटिस्ट हैं वो यहां पर गए, और जब वो यहां पर गए तो उन्होंने देखा कि एक टॉर्टाइज है जिसका नाम है अबिंगडन टॉर्टाइज, और ये जो अबिंगडन टॉर्टाइज है इसको आप नोटिस करेंगे कि ये वहां पर रहता था गैलापागोस आइलैंड के अंदर, और ये क्या खाता था, घासें खाता था, ग्रासेस खाता था। बट ये घासें जो खाता था उसकी स्पीड जो थी वो बहुत धीरे थी, यानी कि ये एक इकोलॉजिकल फंक्शन परफॉर्म करता था जहां पर रहता था गैलापागोस आइलैंड में, घास खाता था। बट हुआ क्या, फिर धीरे धीरे यहाँ पर गैलापागोस आइलैंड में क्या हुआ, नोटिस करेंगे आप आ, कि ह्यूमन हैबिटेशन बढ़ने लग गई, ह्यूमंस एंटर करने लग गए उस आइलैंड के अंदर। और जब ह्यूमंस उस आइलैंड के अंदर एंटर करने लग गए तो ह्यूमंस क्या लेकर आए, डोमेस्टिकेट करने लग गए गोट्स को। और फिर इन्होंने गोट्स को चारा खिलाने के लिए ग्रासेस खिलाना चालू करी, और उन्होंने गोट्स ने इस सस्टेनेबल ग्रेजिंग पैटर्न को एकदम से खराब कर दिया, जिसकी वजह से वहां से ग्रासेस की कमी हो गई। सिर्फ ग्रासेस की कमी नहीं हुई, अबिंगडन टॉर्टाइज जो है एक्सटेंट के कगार पर पहुंच गए।
So the whole point is कि क्यों? क्योंकि अबिंगडन टॉर्टाइज कॉम्प्रोमाइज नहीं कर पाया और एक ही चीज के लिए कंपटीशन हुआ, इसी को बोलते हैं कॉम्पिटिटिव एक्सक्लूसिव प्रिंसिपल। चलिए, ऐसे ही एक और व्यक्ति थे जिनका नाम था मैकआर्थर। मैकआर्थर ने कहा कि कॉम्पिटिटिव एक्सक्लूसिव प्रिंसिपल वैसे तो ठीक है कि लूजिंग स्पीशी अगर अडेप्ट नहीं करती है तो वो मर ही जाती है, बट जनरली आजकल ऐसा देखने को मिला है, मैकआर्थर ने कहा कि ऐसा जरूरी नहीं है कि लूजिंग स्पीशीज जो है वो अडेप्ट ना करे, लूजिंग स्पीशीज अडेप्ट कर लेती हैं, कॉम्प्रोमाइज कर लेती हैं और रिसोर्स को पार्टीशन कर लेती हैं। पार्टीशन प्रिंसिपल मतलब कि वो क्या करती है, डिवाइड कर देती है। जैसे मैं यहाँ पे क्या बोलना चाह रहा हूं आपको, देखिए मैं आपके सामने एक थाली की प्लेट लाया हूं। इस थाली की प्लेट पर खाने वाले लोग हैं दो। अब मुझे बताओ क्या सोल्यूशन है, किसको मिलेगी ये थाली की प्लेट? तो ये जो थाली है, खाने की थाली है, ये किसको मिलेगी? ये उस व्यक्ति को मिलेगी जो व्यक्ति छीन करके दूसरे से ले लेगा। बट क्या हो अगर आप दोनों आपस में इसको 50-50 बांट लो, तो फिर आप में से किसी को भी चोट नहीं पहुंचेगी और खाना भी मिल जाएगा। इसी प्रिंसिपल को कहते हैं रिसोर्स पार्टीशनिंग। तो आप देखेंगे जैसे रिसोर्स पार्टीशनिंग में हुआ क्या, रिसोर्सेस को डिवाइड कर दिया गया टू अवॉइड कंपटीशन। जैसे फॉर एग्जांपल फ्लेमिंगोज जो है वो बहुत डेप्थ में से मछलियों को खाते हैं, डक्स जो है थोड़ा सा ऊपर की तरफ खाती हैं, फिर आप देखेंगे ऑयस्टर जो है वो ऊपर की सतह पे खाते हैं, प्लोवर्स जो हैं वो बिल्कुल सतह पे खाते हैं। तो अलग अलग जानवरों ने उसी हैबिटेट के अंदर अवॉइड करा कंपटीशन और रिसोर्स को डिवाइड कर लिया आपस में कि भाई तू ये खा ले, मैं ये खा लेता हूं। इसको बोलते हैं रिसोर्स पार्टीशनिंग प्रिंसिपल। आप देख सकते हैं इस इमेज के अंदर इकोलॉजिकल नीश अलग अलग जानवर की अलग अलग मौजूद है। जैसे फॉर एग्जाम्पल केप में वार्बलर जो है वो ऊपर पेड़ के टोटल ऊपर वाले हिस्से पे ही रहती है और वहीं पे फीड करती है, जबकि बे ब्रेस्टेड वार्बलर, जबकि ये एक ही स्पीशीज के हैं आपस में, फिर ये नीचे की तरफ रहते हैं। और अगर आप देखें येलो रम्प्ड वार्बलर, तो भैया ये यहां पर रहते हैं, यानी कि एक ही फैमिली को बिलोंग करने वाले आपस में एक दूसरे के साथ क्या कर लिया, रिसोर्स को डिवाइड कर लिया ताकि कंपटीशन को अवॉइड करा जा सके। चलिए अब देखिए यहां पर एक चीज बोली जा रही है, in nature many species occupy the same habitat but perform different functions. For example habitat niche, where it lives, food niche, what it eats, what it decompose, ठीक है, रिप्रोडक्टिव नीश क्या होती है, किस तरीके से वो रिप्रोड्यूस करता है, फिजिकल केमिकल नीश की टेम्परेचर, लैंडस्केप और लैंड स्लोप, ह्यूमिडिटी, इस सब में उसका क्या रोल है, हर जगह अपना अपना एक परफॉर्म करा जाता है रोल। अच्छा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, फंडामेंटल नीश क्या होता है। फंडामेंटल नीश सुनिएगा, अगर मैं आपसे बोलूं किसी एरिया में जितने जितने environmental abiotic factors and biotic factors या इन सिंपल रिसोर्सेज की आवश्यकता है किसी जानवर को आइडियली अपने आप को रिप्रोड्यूस करने में और सरवाइव करने में, अगर वो उसको फुल लेवल पे मिल जाए, पूरा कंप्लीट मिल जाए, आइडियल मिल जाए, तो उसको बोलते हैं फंडामेंटल नीश। दोबारा से सुनिए, what is fundamental niche? Fundamental niche is अगर हम किसी जानवर को एक फॉरेस्ट में छोड़ दें और जो जो चाहिए उसे, जो आइडियलिस्टिक हैबिटेट चाहिए, जो आइडियलिस्टिक खाना चाहिए, जितना उसको, जैसे फॉर एग्जांपल उसको चाहिए उसको कोई प्रे ना हो, मतलब प्रिडेटर्स उसका कोई ना हो, तो मान लीजिए उसके कोई प्रिडेटर्स नहीं है तो प्रिडेटर्स को वहां से एब्सेंट कर दो। उसको अगर सनलाइट चाहिए तो सनलाइट, जितनी आइडियल सनलाइट चाहिए उतनी आइडियल सनलाइट में रखो उसको, जानवर को। उसको जितना खाना चाहिए उसको उतना खाना दो, हर चीज वो दो जो उसको चाहिए आइडियली अपने सर्वाइवल और रिप्रोडक्शन के लिए, उसको बोलते हैं फंडामेंटल नीश। फंडामेंटल नीश मतलब total range of environmental conditions which a species can survive and reproduce that can be ideally used, जो भी वो यूज कर सकता है अगर कोई बायोटिक इंटरेक्शन नहीं हो रहा है, बट उसमें से एक्चुअल में वो यूज कर कितना पाता है उसे बोलते हैं रियलाइज्ड नीश। रियलाइज्ड नीश का मतलब होता है एक्चुअल यूज। जैसे, और इसको इजी टर्म्स में समझिए, ये एक पेड़ है, कंप्लीट पेड़ है, ये एक चिड़िया है, मान लीजिए दिस इज अ बर्ड। ये बर्ड इस पेड़ के लिए, इस पूरे पेड़ में कहीं पे भी रह सकती है, ये उसको पूरा हैबिटेट है, कहां रह सकती है, ऊपर नीचे, कहां का खाना खा सकती है, कहीं का भी खा सकती है, सब कुछ खा सकती है। तो ये पूरा पेड़ उसके लिए क्या बन जाता है, फंडामेंटल नीश। बट क्या ये पूरे पेड़ को एक्चुअल में इस्तेमाल कर पाती है? ऐसा नहीं हो पाता। क्यों नहीं हो पाता? क्योंकि आप जानते हो इकोलॉजिकल नीश का कंसेप्ट ये बताता है कि रिसोर्स पार्टीशनिंग होती है अलग-अलग लेवल पे। सो वो सिर्फ इतना ही यूज कर पाता है, कितना? इतना। इसको बोलते हैं एक्चुअल यूज्ड या रियलाइज्ड नीश। और अगर मैं आपको एक और एग्जांपल से समझाऊं, अगर आपको और क्लियर अंडरस्टैंडिंग चाहिए, तो अभी हम लोगों ने खाने की थाली का एग्जांपल दिया था। दो लोग हैं, पर्सन वन पर्सन टू, दोनों को ये खाने की थाली चाहिए, तो मुझे आप बताओ किसको मिलेगी? जैसे हम लोगों ने बोला इनमें से किसी एक को मिलेगी या दोनों को मिल सकती है फिफ्टी फिफ्टी अगर ये कॉम्प्रोमाइज कर ले तो। सो, इस पर्सन के लिए, पर्सन वन के लिए what is fundamental niche? Fundamental niche is ये एंटायर प्लेट। पर्सन टू के लिए फंडामेंटल नीश क्या है? ये एंटायर प्लेट। बट एक्चुअली इन दोनों को मिली कितनी अगर इन्होंने कॉम्प्रोमाइज कर लिया तो? फिफ्टी फिफ्टी। तो फिफ्टी परसेंट ही क्या बनता है, रियलाइज्ड नीश। आई थिंक अब आपको क्लैरिटी के साथ समझ में आ गया होगा। चलिए, what is the basic difference between niche and habitat, जल्दी से बताइए। देखिए नीश और हैबिटेट में फर्क ये है, हैबिटेट क्या है, एड्रेस, नीश क्या है, उस एड्रेस के अंदर वो जो जॉब या रोल परफॉर्म करता है या ऑक्यूपेशन, ठीक है। A niche is unique for a species but while many species share the habitat. एक घर के अंदर, एक हैबिटेट के अंदर, यू नो आप जानते हो कई सारे स्पीशीज एक साथ रह सकती हैं, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट वो सारी स्पीशीज एक ही इकोलॉजिकल नीश परफॉर्म नहीं कर सकती, ये बहुत क्लियर कट है।
चलिए क्वेश्चन देखिए, with regard to ecological niche consider the following. A niche is a unique functional place और role of a species. Yes, some species tend to have an exact identical ecological niche. नहीं, एग्जैक्ट आइडेंटिकल इकोलॉजिकल नीश नहीं हो सकता। क्लियर कट ही ये बात आप समझ लीजिएगा, एग्जैक्ट आइडेंटिकल नहीं हो सकता, सिमिलर होगा, क्योंकि एग्जैक्ट इसलिए नहीं हो सकता, हैबिटेट अलग अलग होगा, पहली चीज तो एग्जैक्टली सेम तो नहीं हो सकता। दूसरी चीज, वहां पे पीएच लेवल अलग होगा, वहां पे सनलाइट अलग हो सकती है, वाटर अलग हो सकती है, रेनफॉल अलग हो सकता है, टेम्परेचर अलग हो सकता है। एग्जैक्टली सेम नाम की चीज कोई भी नहीं है, ठीक है। सिमिलर, हाँ देखने में सिमिलर लग सकता है। पॉलिनेशन तो you know आप जानते हैं हवा भी करती है, बर्ड्स भी करते हैं, हनी बीज भी करती हैं, मक्खियां भी करती हैं, फ्रूट बैट्स भी करते हैं, सब करते हैं। बट इन सब का रोल एक जैसा लग सकता है, बट एक जैसा एग्जैक्टली नहीं है, क्योंकि सबका हैबिटेट और एनवायरमेंटल कंडीशंस अलग-अलग हैं। So second statement is wrong. If second is wrong तो ऑब्वियसली आप देखिए यहाँ पे क्या बोला जा रहा है, higher the number of niche in an ecosystem more stable is the ecosystem. Yes, जितने ज्यादा जानवर उस काम को करते हुए दिख रहे होंगे तो उतना ही स्टेबल होगा, अ, इकोसिस्टम। अब आप बोलो ऐसा क्यों? जैसे फॉर एग्जाम्पल मुझे एक बात बताओ, चीता ही अगर हिरण को खाते, सिर्फ सिर्फ अगर चीता ही हिरण को खाते तो चीता के एक्सटिंक्ट होने से हिरण की पॉपुलेशन इतनी ज्यादा हो जाती जिसको कोई रोकने वाला ही नहीं होता। बट ऐसा नहीं है, लायन भी खाता है, टाइगर भी खाता है, अलग-अलग जानवर इसको मार देते हैं। So the whole point is अलग-अलग इकोलॉजिकल नीश परफॉर्म करते हैं अलग-अलग जानवर, और जितने ज्यादा इकोलॉजिकल नीश एक एनवायरनमेंट के अंदर होंगे, एक इकोसिस्टम के अंदर होंगे, उतना ही स्टेबिलिटी मेंटेन रहती है। ये सही है बिल्कुल। अच्छा, यहाँ पर एक, अ, higher the number of niche in an ecosystem it contains high biodiversity, बिल्कुल सही बात है। जितनी ज्यादा डाइवर्सिटी होती है, डाइवर्सिटी मतलब जितनी ज्यादा विभिन्नता और भिन्नता होती है जानवरों के भीतर, उतनी ही ज्यादा इकोलॉजिकल नीश भी होता है। Answer is 1, 3 and 4। A biome can comprise variety of habitats but not vice versa. एक बायोम के अंदर कई सारे हैबिटेट आ सकते हैं, एक बायोम के अंदर इकोसिस्टम, इकोसिस्टम के अंदर कई सारे हैबिटेट, तो ऑटोमेटिकली एक बायोम के अंदर कई सारे हैबिटेट आ सकते हैं। बट क्या एक हैबिटेट के अंदर कई सारे बायोम आ सकते हैं? नहीं। So answer is correct. A niche is unique for a species but while many species share the habitat. एक नीश जो है वो यूनिक है, बट हाँ एक ही हैबिटेट में कई सारे स्पीशीज रह सकते हैं, सही है। Habitat is the physical environment in which an organism lives. Yes, habitat जो है वो फिजिकल एरिया है, और उसी फिजिकल के साथ जब मैं फंक्शनल रोल की भी बात करूं तो वो इकोलॉजिकल नीश बन जाता है। क्वेश्चन पूछा incorrect, none is incorrect, answer D. चलिए दोस्तों अब हम बात करते हैं व्हाट इज इकोटोन। इकोटोन का कंसेप्ट क्या कहलाता है? देखिए, it is an area that act as a boundary और transition Between two diverse ecosystem, यानी कि डाइवर्स इकोसिस्टम की यहाँ पे बात हो रही है। और ये वो एरिया होता है जहाँ पे कम्युनिटीज आती हैं और इंटीग्रेट होती हैं, मीट करती हैं। मैं आपको पहले कंसेप्ट समझा देता हूं, फिर उसके बाद आप एक बार इसके एग्जांपल्स भी देख लीजिएगा। देखिए, मान के चलते हैं ये है एक इकोसिस्टम। अब आप जानते हैं इकोसिस्टम यानी कि बायोटिक और अबायोटिक जहां पे इंटरेक्ट कर रही हैं, यानी कि यहां पर लाइफ मौजूद है। इस इकोसिस्टम को हम लोगों ने नाम दिया ए। एक और इकोसिस्टम है, इस इकोसिस्टम को हम लोगों ने नाम दिया बी। अब बात यहां पर यह कही जा रही है, यानी कि इकोटोन का कंसेप्ट ये कहता है कि एक इकोसिस्टम से जब आप दूसरे इकोसिस्टम की तरफ मूव करते हो, यानी कि आप मान के चलिए अभी आप डेजर्ट वाले एरिया में हैं, डेजर्ट भी एक इकोसिस्टम है, हाँ या ना, जहां पर कैक्टस है, कैमल है, ये सारे तरीके के फ्लोरा एंड फौना मिलते हैं। एंड एक आप डेजर्ट से मूव कर रहे हो किस तरफ, मान के चलते हैं अभी आप जा रहे हैं एवरग्रीन रेन फॉरेस्ट की तरफ, यहां पर जहां पर बारिश बहुत ज्यादा होती है। ये दोनों बिल्कुल डाइवर्स इकोसिस्टम है, एक जगह रेनफॉल बहुत ज्यादा होती है, एक जगह बिल्कुल रेनफॉल नहीं होती, और यहाँ पे रेनफॉल बहुत अधिक मात्रा में है। यहाँ पर आप देखेंगे तो मिट्टी दिखेगी, कैक्टस दिखेगा, कैमल दिखेगा। यहाँ देखोगे आप तो बहुत ही डाइवर्स इकोसिस्टम है, ग्रीनरी बहुत हाई होगी, you know vegetation बहुत ज्यादा होगी। सो मेरे कहने का मतलब है ये दोनों आपस में टोटली डिफरेंट इकोसिस्टम है। आप अगर मान के चलिए डेजर्ट इकोसिस्टम से जब एवरग्रीन रेन फॉरेस्ट की तरफ आते हैं तो इकोटोन का कंसेप्ट ये कहता है कि जब हम मूव करते हैं तो एक ऐसा एरिया आता है बीच में जो दोनों की प्रॉपर्टीज को शो करता है, या फिर हम इसको ऐसा बोल सकते हैं ये एक ऐसा एरिया है जहां पर ट्रांजिशन होता है, यानी कि ए से बी की तरफ मूव करते वक्त बीच में ट्रांजिशन आता है, या ये वो एरिया है जो बाउंड्री पे पड़ता है दोनों इकोसिस्टम के, और इस वाले एरिया को इकोटोन बोला जाता है। और अगर मैं आपको वेन डायग्राम से समझाने का प्रयास करूं तो देखिए वेन डायग्राम के अकॉर्डिंग ये एक ए है, ये बी है, और इसके बीच वाला जो ये एरिया है इसे हम कहते हैं कॉमन एरिया। इस कॉमन एरिया को ही इकोटोन बोला जाता है, यानी कि दिस इज द एरिया जहां से ए भी खत्म हो रहा है, बी की शुरुआत हो रही है। मान लीजिए आप ए से बी की तरफ जा रहे हैं तो आप देखेंगे ए की जो कैरेक्टरिस्टिक्स हैं फ्लोरा एंड फौना के वो कम होते हुए दिखेंगे और बी के फ्लोरा एंड फौना का जो कैरेक्टरिस्टिक्स है वो बढ़ता हुआ दिखेगा। अगर आप बी से ए की तरफ जा रहे हैं तो फिर आप देखेंगे कि यहां पर इस वाले एरिया में बी के कैरेक्टरिस्टिक्स कम होंगे और ए के बढ़ेंगे, यानी कि ये बीच वाला जो एरिया है सबसे इंपॉर्टेंट एरिया माना जाता है और बहुत ही ज्यादा हाईली प्रोडक्टिव रीजन होता है, यानी कि यहां पर जो बायोडाइवर्सिटी है वो बहुत अधिक होती है, बहुत ज्यादा होती है। It is very very high biodiverse region. अब सवाल यह है कि ये इतना इंपॉर्टेंट एरिया जो है जिसको हम इकोटोन कहते हैं, जैसे आप इस एग्जाम्पल में भी देख सकते हैं, ग्रासलैंड इकोसिस्टम से डेसिडुअस में जाते हैं तो बीच में हाई डाइवर्सिटी यहां पे देखने को मिलती है। सिमिलरली यहां पर एक एग्जाम्पल दे रखा है अफ्रीका का, आप देख सकते हैं कि यहां पर क्या है, यहां पर आप देखेंगे डेजर्ट है, डेजर्ट से आप मूव करते हैं और एवरग्रीन की तरफ आते हैं तो फिर बीच में कई सारे डाइवर्स इकोसिस्टम है। बट सवाल यहां पर यह पूछा जा रहा है कि एग्जाम्पल्स कहां कहां पे हमें मिलेंगे इकोटोन के, और दूसरा कि यहां पर डाइवर्सिटी इतनी ज्यादा क्यों होती है। तो एग्जाम्पल्स के लिए आप सबसे पहले देखिए मैनग्रोव्स। अभी हम मैनग्रोव्स को आगे आने वाली वीडियो में बहुत डिटेल में कवर करने वाले हैं। मैनग्रोव्स क्या होते हैं, कहां पर पाए जाते हैं, अडेप्टेशंस उनकी कैसी होती हैं, प्लस उसको प्रिजर्व करने के लिए कंजर्वेशन एफर्ट्स के लिए क्या क्या भारत ने किया है और विश्व ने क्या क्या किया है। बट हाँ, मैनग्रोव्स कहां पर पाए जाते हैं? मैनग्रोव्स आप देखेंगे ब्रैकिश वाटर इकोसिस्टम में पाए जाते हैं। ब्रैकिश का मतलब यहां पर क्या बोला जा रहा है, जैसे फॉर एग्जाम्पल आप इंडिया में मूव करते हैं, कहां से आप मूव करते हैं, एक सेमी एरिड रीजन से, और मूव करते वक्त आप कहां पे आते हैं, आप आते हैं बे ऑफ बंगाल की साइड। तो आप देखेंगे कि यहां पर क्या मिलता है आपको, यहां पर आपको मैनग्रोव्स देखने को मिलेंगे। या मैनग्रोव्स को और मैं क्लियर कट आपको बोलूं तो पूरे भारत की जो कोस्ट लाइन है यहां पर आपको मैनग्रोव्स देखने को मिलते हैं। कोस्ट लाइन पर क्यों? क्योंकि यहां पर एक तरीके से जो सेलाइन वाटर है, मरीन वाटर है और फ्रेश वाटर है, दोनों का इंटीग्रेशन होता है। यहां पर एक तरीके का ट्रांजिशन एरिया बनता है। सिमिलरली आप देखेंगे वेटलैंड्स, वेटलैंड्स हो गए या मार्शलैंड्स हो गए या रिवर बैंक्स हो गए, ये भी एक तरीके का एग्जाम्पल है। जब आप बोलो ग्रासलैंड, ग्रासलैंड भी एक तरीके का इकोटोन है। कैसे ग्रासलैंड्स इकोटोन है? आप देखिए बहुत घने जंगल और बिल्कुल डेजर्ट, इसके बीच में ऐसी जगह आती है जहां पर घासें मौजूद होती हैं, और घासें क्या है, एक तरीके का इकोटोन एरिया, यानी कि ये वो ट्रांजिशन एरिया है जब आप एवरग्रीन रेन फॉरेस्ट से डेजर्ट की तरफ जाएंगे तो आपको बीच में घासें मिलेंगी जो ना तो उतनी बड़ी हैं जितने बड़े ट्रॉपिकल एवरग्रीन रेन फॉरेस्ट थे, ना ही उतनी छोटी हैं जहां पर डेजर्ट इकोसिस्टम था। ऐसे ही सिमिलरली एस्चुरीन्स आप देखेंगे, डेल्टास देखेंगे, ये सब वाटर, फ्रेश वाटर और सॉल्ट वाटर के बीच में बने हुए क्या है, इकोटोन्स हैं। So all these are examples. अब कैरेक्टरिस्टिक्स देखते हैं एक बार इकोटोन के, और उसके बाद फिर बात करेंगे कि यहां पर इतनी ज्यादा डाइवर्सिटी क्यों होती है। सबसे पहले देखिए, ecotone can be wide, ecotone can be narrow. This is very important concept कि इकोटोन बड़ा भी हो सकता है, इकोटोन छोटा भी हो सकता है। जैसे फॉर एग्जाम्पल एक पेड़ से दूसरे पेड़ की तरफ जाओगे तो भी बीच में आपको ट्रांजिशन एरिया मिलेगा, और ये एक बहुत छोटा इकोटोन है। अब आप बोलिए कैसे, क्या ये दोनों इकोसिस्टम है? हाँ जी, मैंने आपको बताया था जब हम लोगों ने बात करी थी इकोसिस्टम की, इकोसिस्टम तो बायोटिक और एबायोटिक का इंटरेक्शन है। एक पेड़ पे भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं, बायोटिक और अबायोटिक का एक इंटरेक्शन हो रहा है, और एक पेड़ भी एक इकोसिस्टम कहलाया जाता है। तो मैं बोल सकता हूं कि नहीं बोल सकता, अगर आप एक पेड़ से दूसरे पेड़ की तरफ मूव करोगे तो बीच में इकोटोन पड़ेगा, यानी कि ecotone can be very very narrow but ecotone can be very wide. कैसे वाइड? जो हमने पिछला एग्जाम्पल देखा, अगर हम डेजर्ट इकोसिस्टम से एवरग्रीन की तरफ मूव करते हैं तो बीच में ग्रासलैंड्स पड़ेंगे, और ये ग्रासलैंड्स काफी बड़े भी हो सकते हैं। सो कहने का मतलब है ecotone can be narrow, it can be wide. ऐसा कोई कंपलसरी नहीं है कि सिर्फ वो नैरो ही हो, ऐसा कोई कंपलसरी नहीं है वो वाइड ही हो। आप देख सकते हैं ये वाइड, ये नैरो, दोनों तरीके के इकोटोन्स मिल सकते हैं। अच्छा, इसको जोन ऑफ टेंशन कहा जाता है, यानी कि ये वाला जो एरिया होता है, इकोटोन वाला जो जोन होता है, इसको हम लोग जोन ऑफ टेंशन के नाम से जानते हैं। क्यों जोन ऑफ टेंशन बोलते हैं? क्योंकि यहां पर हमेशा हलचल मची रहती है, बिकॉज यहां पर दोनों इकोसिस्टम के रिसोर्सेज आपस में आकर के मिलते हैं, क्योंकि ये एक ऐसा एरिया है जहां पर कम्युनिटीज ऑल टुगेदर, देखो मैं आपको क्या कहना चाह रहा हूं, मान के चलिए फॉरेस्ट में दस शेर रहते हैं या दस तरीके की स्पीशीज रहती हैं और बीस तरीके की स्पीशीज ग्रासलैंड्स में रहती हैं। ये कॉमन एरिया ऐसा है दोनों के पास जहां पर ये दोनों कम्युनिटीज आपस में आकर के मीट करती हैं, इंटीग्रेट करती हैं। कहने का मतलब ये है कि दोनों के रिसोर्सेज भी यहां मिलते हैं, दोनों की स्पीशीज भी यहां पे मिलती हैं, दोनों के जो भी एनवायरमेंटल फैक्टर्स हैं, एबायोटिक फैक्टर्स हैं, वो कॉमन एरिया में हमेशा मिलते हैं। इसलिए कॉमन एरियाज इसको जोन ऑफ टेंशन कहा जाता है, क्योंकि यहाँ पे स्पीशीज की हलचल हमेशा रहती है, चीजों की हलचल हमेशा रहती है, रिसोर्सेज की हलचल हमेशा रहती है, इसलिए it is always a zone of tension, always it is in fluctuation, हमेशा चेंज होता रहता है। सिमिलरली कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ इकोटोन में आप देखेंगे कि इकोटोन के जो एरिया होता है वहां पर एज इफेक्ट मिलता है, यानी कि अगर मैं ये दो इकोटोन्स की बात करूं, यानी कि दो इकोसिस्टम्स की बात करूं, this is ecosystem one, this is ecosystem two, इसके बीच वाले एरिया में हम क्या बोलेंगे, इकोटोन डेवलप हुआ। और इस इकोटोन को जो हम बोलते हैं ना हाई बायोडाइवर्सिटी यहां मिलती है, यानी कि स्पीशीज की रिचनेस यहां पे मिलती है, उसी कंसेप्ट को बोलते हैं एज इफेक्ट। अभी आगे देखेंगे what is actually what is edge effect, but याद रखना जहां पर भी एज इफेक्ट मिलेगा वहां पर इकोटोन होगा, जहां पर भी इकोटोन होगा वहां पर एज इफेक्ट जरूर मिलेगा। ये दोनों सिनोनिमस हैं, आपस में एक दूसरे के साथ बदले जा सकते हैं। It can be natural, it can be man made. Ecosystem natural भी हो सकते हैं, मैन मेड भी हो सकते हैं, जैसे हम लोगों ने इकोसिस्टम में पढ़ा था। सिमिलरली यहां पर भी नेचुरल और मैन मेड दोनों हो सकते हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल ये हो गया एक वीट या मेज ग्राउंड, और ये हो गया एक तरीके का फॉरेस्ट, और इसके बीच में भी एक तरीके का क्या डेवलप हो सकता है, इकोटोन। यानी कि इकोटोन तो होगा ही होगा, जहां पर भी आप देखेंगे स्पीशीज का इंटीग्रेशन हो रहा है, मीटिंग हो रही है, कॉमन ट्रांजिशन एरिया है, वहां पे इकोटोन डेवलप होगा ही होगा। और इकोटोन डेवलप होता है इस बात के प्रमाण कैसे पता चलते हैं, वहां पर एज इफेक्ट देखने को मिलेगा ही मिलेगा। चलिए लर्निंग देखिए, आप जल्दी से क्वेश्चन को देखिए। Consider the following, which of the following are considered ecotone. क्या क्या इकोटोन है? क्या मैनग्रोव्स हैं? बिल्कुल है। लगून्स हैं? बिल्कुल है। एस्चुरीज है? बिल्कुल है। रिवर बैंक भी है, मार्शलैंड भी है। Answer is all of the above, because ये सभी कहां पर पाए जाते हैं, ट्रांजिशन एरियाज में पाए जाते हैं। सेकंड क्वेश्चन कहता है, ये यूपीएससी का प्रीलिम्स का क्वेश्चन है, estuaries are biologically productive regions because, क्यों एस्चुरीज को हम लोग बायोलॉजिकली प्रोडक्टिव रीजन्स कहते हैं? आप देखेंगे कि जब आप ज्योग्राफी पढ़ते हैं तो इंडिया के जो you know eastern side है वहां पे डेल्टा फॉर्मेशन ज्यादा होता है, और वेस्टर्न कोस्ट जो है वहां पे एस्चुरीज का फॉर्मेशन ज्यादा होता है। कुछ नहीं बल्कि ये क्या है, एक तरीके के सेडिमेंटेशन, यानी कि जो रिवर से आने वाली मिट्टी है उसके एक तरीके के कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, सेडिमेंटेशन फॉर्म्स हैं, डिपोजिशनल कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, यहां पर पाई जाती हैं। एस्चुरीज और डेल्टा आप ज्योग्राफी के अंदर इसको बहुत डिटेल रूप से पढ़ेंगे, बट बोला जा रहा है कि एस्चुरीज जो कि एक you know बायोलॉजिकली प्रोडक्टिव रीजन है, बहुत ज्यादा फर्टिलिटी होती है, इसका रीजन क्या है, क्यों ये इतनी ज्यादा बायोलॉजिकली प्रोडक्टिव रीजन है? और ये भी एक तरीके का ज्योग्राफी प्लस एनवायरमेंट कैसा है question, typical geography plus environment. And the answer is they receive a high amount of nutrient from both fresh and marine. Yes, because ये क्या है, इकोटोन, और आप जानते हैं इकोटोन कौन सा एरिया होता है, बायोलॉजिकली प्रोडक्टिव, और फ्रेश और मरीन के बीच में पड़ने वाला एरिया है। बट अगर आप इसकी अदर स्टेटमेंट्स देखेंगे तो जनरली यूपीएससी आपको कंफ्यूज करने के लिए स्टेटमेंट डाला है कि tidal fluctuations, you know they are not subject to tidal bore, ये सारी फालतू की स्टेटमेंट्स इसलिए डाली गई हैं ताकि आप कंफ्यूज हो जाएं। But the answer is related to the you know environmental concept of ecotone. अब बात करते हैं एज इफेक्ट क्या है। बहुत ही आसान भाषा में मैं आपको एज इफेक्ट बताऊंगा। अच्छी अच्छी जगहों पे मैंने यूट्यूब में देख लिया, एज इफेक्ट ढंग से नहीं पढ़ाया गया कहीं पे भी। ये बहुत ही सिंपल परिभाषा है एज इफेक्ट की। जल्दी से एक बार इकोसिस्टम ए को देखो, ये डायग्राम अगर आप समझ गए तो आप एज इफेक्ट को कहीं से भी कभी भी समझ पाओगे और कहीं से भी पढ़ लो, आपको कोई भी you know beat नहीं कर सकता उस कंसेप्ट में। एज इफेक्ट क्या है? एक इकोसिस्टम ए, ये रहा इकोसिस्टम ए, ये रहा इकोसिस्टम बी, ठीक है। इकोसिस्टम ए के अंदर स्पीशीज हैं तीन तरीके की। देखिए कितनी तरीके की, तीन तरीके की स्पीशी है, स्क्वायर शेप में है, स्क्वायर शेप में तीन तरीके की स्पीशी मिलती है इकोसिस्टम ए में। अब ये इकोसिस्टम ए के अंदर कौन सी है, रेड है, मान लीजिए ये ब्लू या पर्पल जो भी है, और येलो कलर की स्पीशीज यहां पर पाई जाती है। सिमिलरली अगर मैं इकोसिस्टम बी में बोलूं, तीन कलर की स्पीशीज यहां पर भी हैं और ये सर्कल शेप्ड स्पीशीज हैं। क्या यहां तक बात क्लियर है? अब एज इफेक्ट क्या बोलता है? एज इफेक्ट कहता है सबसे पहले तो एज इफेक्ट पाया कहां जाता है? एज इफेक्ट पाया जाता है इकोटोन वाले एरिया में, जो कि हमने पढ़ा। दूसरी चीज यहां पर क्या बोली जा रही है, दो इकोसिस्टम के बीच वाला एरिया, यानी कि जो मैंने अभी मार्क करा है इसी को इकोटोन कहते हैं, और इसी में क्या पाया जाता है, एज इफेक्ट। अब एज इफेक्ट क्या होता है उसको समझ लो। एज इफेक्ट ये बोलता है कि इकोटोन में प्रोडक्टिविटी इतनी ज्यादा होती है, बायोडाइवर्सिटी इतनी ज्यादा होती है कि यहां पर एक नए तरीके की एक्स्ट्राऑर्डिनरी स्पीशीज पाई जाती है जो दोनों इकोसिस्टम में नहीं पाई जाती। यानी कि अगर आप नोटिस करो यहां पर triangle triangle you know red, yellow और पर्पल या ब्लू कलर की स्पीशीज यहां पे पाई जा रही हैं। वो कहां से आई हैं? इसी कंसेप्ट को हम एज इफेक्ट कहते हैं। यानी कि ऐसी विभिन्न प्रकार की नई प्रकार की स्पीशी इकोटोन वाले एरिया में पाई जाती है, कॉमन एरिया में पाई जाती है, जो दोनों इकोसिस्टम्स में नेचुरली पहले नहीं पाई जाती थी, बट इसी इकोटोन में पाई गई है। तो सवाल यह है, ये यूनिक स्पीशीज यहां पे डेवलप कैसे हुई? ये यूनिक स्पीशीज यहां पे डेवलप इस वजह से हुई बिकॉज यहां पर दोनों सिस्टम्स के रिसोर्सेज पाए जाते हैं। यानी कि जब आप यहां पे देखते हो इस इकोटोन में, तो देखो यहां से सॉइल, यहां का मॉइस्चर, यहां का पीएच, यहां की सनलाइट, वो भी इधर मिलता है। सिमिलरली यहां के रिसोर्सेज भी इस एरिया में मिलते हैं। तो कॉमन एरिया में हमेशा रिसोर्सेज ज्यादा मिलते हैं, इसलिए यहां पे एज इफेक्ट भी मिलता है क्योंकि नई तरीके की स्पीशी मिलती है। दूसरा आप देखिए कि ये वाला जो एरिया है यहाँ पे लाइट, प्लांट की डाइवर्सिटी, नई नई तरीके के माइक्रो क्लाइमेट्स डेवलप हो जाते हैं। प्लस सबसे इंपॉर्टेंट, यहाँ पे नई तरीके की स्पीशीज कैसे आती है, क्योंकि इकोसिस्टम ए के अंदर या वन के अंदर एक नई प्रकार की स्पीशी नहीं है, वहां पे नेचुरली तीन प्रकार की स्पीशी थी। ये रहा इकोसिस्टम भी, यहां पर भी तीन प्रकार की स्पीशी थी। इस एरिया में हुआ ये कि यहां पे ये वाली स्पीशी आई, यहां पर ये वाली स्पीशी आई, और हो सकता है बहुत सारे कारणों की वजह से, म्यूटेशंस की वजह से, वेरिएशन की वजह से, स्पीशिएशन की वजह से, जो कि हम लोग पढ़ेंगे कि प्रिंसिपल्स ऑफ Ecology क्या होता है, इवोल्यूशन की वजह से, अडेप्टेशन की वजह से ऐसा हो सकता है कि ये स्पीशीज आपस में इंटरैक्ट कर लें और नई तरीके की एक स्पीशीज को जन्म दे दे। इसलिए एज इफेक्ट में हमेशा आप नोटिस करेंगे ग्रेटर डाइवर्सिटी मिलती है, और इसीलिए इसीलिए मैनग्रोव्स को प्रोटेक्ट करना बहुत जरूरी है, क्योंकि मैनग्रोव्स खुद में एक क्या है, एज इफेक्ट वाली स्पीशी है। तो because they are very diverse in region. दूसरा रीजन, वेटलैंड्स को क्यों प्रोटेक्ट करने पे लगा पड़ा है, क्यों भारत रामसार साइट्स में अपनी साइट्स को इन्वॉल्व करने पे लगा पड़ा है, क्योंकि they are also what ecotone. Ecotone जो है बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहीं पर एज इफेक्ट मिलता है, और एज इफेक्ट हमें क्या बताता है कि बिल्कुल नई तरीके की वेराइटी ऑफ स्पीशीज यहां पाई जाती है, यूनिक, जो दोनों इकोसिस्टम में नहीं थी, सिर्फ वहीं पाई जाती है। तो ऐसी स्पीशीज को प्रोटेक्ट करना अति आवश्यक माना जाता है। सो आई होप सो यहां पे आपको क्लैरिटी आ गई होगी। क्वेश्चन देखिए फटाफट से, which of the following best describes the edge effect? It refers to reduction in species? No, it never refers to reduction in species. क्या वो नियर एक्सटिंक्शन की बात कर रहा है स्पीशीज की? नहीं। नन ऑफ द अबव नहीं। It refers to the changes in population और community that occur at the boundary of two habitat. अब देखो हैबिटेट बोल दो या इकोसिस्टम बोल दो, बात ये कि आप जानते हो हैबिटेट कुछ नहीं बल्कि छोटे इकोसिस्टम होते हैं। चलिए दूसरा क्वेश्चन देखिए, इकोटोन के बारे में स्टेटमेंट्स पूछी जा रही हैं। कह रहे हैं it is a zone of tension between two और मोर डाइवर्स इकोसिस्टम, बिल्कुल सही बात है। Edge effect occurs when the territorial size of the ecotone is much larger than the adjacent ecosystem. क्या कह रहा है क्वेश्चन, ध्यान से पढ़िएगा। क्वेश्चन कह रहा है एज इफेक्ट तभी होती है, एज इफेक्ट हमेशा तभी मिलेगा जब एक इकोसिस्टम और दूसरा इकोसिस्टम ऐसा है, यानी कि वो कह रहे हैं वो तभी हो सकता है कि जब एडजेसेंट इकोसिस्टम्स जो हैं वो बहुत बड़े-बड़े हों। ऐसा जरूरी नहीं है, बिल्कुल छोटा इकोसिस्टम भी हो सकता है, ए एक बड़ा इकोसिस्टम हो सकता है और तब भी एज इफेक्ट मिलेगा, दोनों छोटे इकोसिस्टम भी हो सकते हैं तब भी एज इफेक्ट मिलेगा, क्योंकि आप जानते हो ecotone can be wide, ecotone can be small, ecotone can be narrow, ecotone can be very small. तो कोई ऐसी परिभाषा नहीं है कि एज इफेक्ट हमेशा तभी मिलता है जब एडजेसेंट इकोसिस्टम बहुत बड़े-बड़े होते हैं। ऐसा तो कहीं पे भी मैंने आपको नहीं पढ़ाया कि बड़े-बड़े इकोसिस्टम होंगे तभी एज इफेक्ट मिलेगा, नहीं, छोटे से छोटी जगह पे भी मिलते हैं। But the whole point is हम उसको इतनी अच्छे से ऑब्जर्व नहीं कर पाते, यानी कि एक पेड़ से दूसरे पेड़ की तरफ जाओगे तब भी आपको एज इफेक्ट मिलेगा और इकोटोन मिलेगा, बट वो इतने माइन्यूट लेवल पे होता है कि हम लोग उसको इजीली आंखों से ऑब्जर्व नहीं कर सकते। वहीं आप डेजर्ट से यू नो ट्रॉपिकल एवरग्रीन जाओगे तो बीच में इतना बड़ा गैप आ जाता है कि इजीली देखा जा सकता है। बट इसका मतलब ये नहीं है कि एज इफेक्ट छोटे में मिलेगा नहीं, छोटे में भी एज इफेक्ट मिलेगा ही मिलेगा। मैनग्रोव्स, तो ये स्टेटमेंट गलत हो गई। Mangrove forest and grasslands are example of ecotone, बिल्कुल सही है, ये भी सही है। Population density of some species may be more in ecotone areas other than the adjoining communities, बिल्कुल इसी को तो एज इफेक्ट कहते हैं, अलग लाइन में लिखा है, बस कह रहे हैं कि पॉपुलेशन की डेंसिटी और वेराइटी ज्यादा हो सकती है कि नहीं हो सकती है इकोटोन एरियाज में? बिल्कुल हो सकती है, क्योंकि वहां पे ज्यादा कम्युनिटी रहती है। किसके कंपैरिजन में? बाकी इकोसिस्टम के कंपैरिजन में। वो बीच वाले कॉमन एरिया में हमेशा ज्यादा डेंसिटी मिलेगी। ऑप्शन में पूछा गया इनकरेक्ट बताओ, इनकरेक्ट क्या है? Only two is incorrect, so answer was only two. चलिए, अगर आपको इकोटोन का कंसेप्ट क्लैरिटी के साथ समझ में आ गया है तो एक और बहुत ही इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है इकोक्लाइन, इसको भी समझ लेते हैं। अभी इकोटोन और इकोक्लाइन में थोड़ा सा डिफरेंस है, उसको भी देखेंगे, बट पहले इकोक्लाइन को समझो। Ecocline is a zone of gradual, ये बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है ग्रेजुअल, और continuous change from one ecosystem to another when there is no sharp boundary between the two in terms of species composition. इन दोनों में स्पीशीज की वजह से नहीं आ रहा है गैप, दूसरी वजहों से गैप आ रहा है। मैं आपको समझा देता हूं किन वजहों से गैप आता है। पहले आप सिर्फ ये नोटिस कर लीजिए कौन-कौन से वजहें हो सकती हैं जिसकी वजह से इकोक्लाइन वाला कंसेप्ट जन्म लेगा। पीएच, सैलिनिटी, डेंसिटी, केमिकल वेरिएशन या फिर सभी तरीके के अबायोटिक फैक्टर्स। अब ध्यान से सुनिएगा, बहुत ही इजी कंसेप्ट है, बहुत ही आसान कंसेप्ट है। क्या?